राम राम मेजर साहब, क्या हाल चाल?
राम राम भाई।
क्या हाल चाल?
बस ठीक ठाक।
हो रहा है टाइम पास?
बस काट रहे हैं।
<laughs> अच्छा, अपने हरियाणा में नु क्या करें कि जब army में ज्वाइन करें तो मतलब बंदूक तो दे दें और दिमाग ले लें, और जब रिटायर हुए तो दिमाग भी ना देते और बंदूक भी खोस ले हैं।
ठीक है।
<laughs> ऐसा कुछ है कि?
<laughs> देख ले फिर भी तूने बुला लिया। <laughs> गलती तेरी है।
<laughs> ना ऑफिसर तो हो गए ना आप, तो फिर उसमें डिफरेंस आ जाएगा।
हाँ।
जवान का थोड़ा अलग होता होगा शायद।
ना ना सबका एक हाल।
सबका एक हाल है।
<laughs> फौज फौज है। <laughs> हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, ऐसा है। फिर आप तो कहाँ कहाँ मतलब कि वर्ल्ड बैंक में कहीं स्मार्ट ग्रिड का वाटर प्रोजेक्ट इतने ही सारी चीज कर रहे हो, तो दिमाग तो वापस दे ही दिया अलग आपका।
ना आ, आके दोबारा उगाना पड़ता है। <laughs> ठीक है।
<laughs> तो आपका कैसे अ, शुरू कैसे हुआ ये मिलिट्री करियर में, क्यों इंटरेस्ट आया, कैसे?
तो एक तो मेरे नाना जी army में थे।
अच्छा।
सेवेंटी वन वॉर में भी उन्होंने पार्ट लिया था। तो जब रादर जब मैं बड़ा हो रहा था तब बचपन से ही मेरी मदर काफ़ी मोटिवेटेड थी कि army में जाओ।
अच्छा। अच्छा।
तो और उसके बाद फिर इस हमारा स्कूल Rohtak में काफ़ी प्रेस्टीजियस और ट्रेडिशनल भी था एंड मॉडल स्कूल Rohtak का हूँ मैं।
कौन सा स्कूल है? अच्छा।
तो वहाँ पे एनडीए में जाना बहुत बड़ी बात मानी जाती। तो बचपन से ही जब से मैं पढ़ाई लिखाई शुरू करी, ये एम रहा था कि एनडीए में जाएंगे।
अच्छा।
तो जैसी मेरी एक्चुअली मेरी ट्वेल्थ ख़त्म होने से पहले ही एनडीए हो गया था मेरा, तो बस बारहवीं ख़त्म करते ही चले गए थे।
अच्छा।
<laughs> तो निन्यानवे में, नाइन्टी फाइव में, नाइन्टी फाइव में एनडीए ज्वाइन करा था।
तो ये निन्यानवे में? कार नाइन्टी फाइव में हुआ था?
नाइन्टी नाइन में मैं कमीशन होके लेफ्टिनेंट कमीशन हो गया था।
अच्छा, उसमें अच्छा, और 2011 में retirement.
दो हज़ार ग्यारह में retirement.
क्या क्या सीखा भाई army में? तो ये इतनी सारी चीज सीख ली, इतने काबिल बन गए, तो मतलब Rohtak aale तो थोड़े समझ गए आप।
<laughs> ना ना Rohtak की बात नहीं, रो, Rohtak का रिकॉर्ड है पूरे देश में maximum defence officers come from Rohtak city.
<laughs> हाँ हाँ। अच्छा। City?
हाँ बिल्कुल, डिस्ट्रिक्ट होगा मेरे ख्याल से, maybe I met little.
डिस्ट्रिक्ट भी नहीं?
हाँ सारे, हाँ लाख से तेरा भी नंबर।
उसमें वो जज वाले भी लगा हो के वैसे? <laughs> हाँ, जाती जाती है, बैलेंस थोड़ा ठीक है।
<laughs> ना ना
<laughs> अपने ये सुहाग जो थे जनरल, वो झज्जर से ही थे शायद।
हाँ जी, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ।
तो Rohtak इज मतलब army के मामले, army navy air force के मामले में भी,
हरियाणा का तो थोड़ा है, और Rohtak का भी।
या बिल्कुल।
हम्म।
तो कल्चर है वहाँ पे, हर गली में आपको दो चार घर मिल जाएंगे जहाँ से ऑफिसर्स गए हुए हैं।
ऑफिसर्स।
तो रादर हमारे स्कूल के प्रिंसिपल कर्नल अहलावत थे, तो उन्होंने जब सीनियर क्लासेस होती हैं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं टाइप, तो वहाँ पे उनका काफ़ी रोल रहा।
अच्छा। हम्म।
जो टीम एक ही क्लास से हम पांच गए थे, हाँ, तो उनको तैयार तैयार प्रिपरेशन करवाने में, मोटिवेट करने में।
अच्छा। हम्म।
और जब हम छोटे होते थे तो हमारी एक टीचर होती थी, उनके बेटे लेफ्टिनेंट, उस टाइम सेकंड लेफ्टिनेंट राकेश सिंह को अशोक चक्र मिला था, India's हाईएस्ट अवार्ड।
अच्छा। हम्म।
तो मतलब कल्चर ही ऐसा था वहाँ पे कि आप मोटिवेट हो जाते हो कि फौज में जाएंगे।
और ये इसमें ये इनको नॉन कॉम्बैट का था या?
मैं infantry में कमीशन हुआ था।
अच्छा।
तीन साल मैंने गोरखा रेजिमेंट में नौकरी करी और तकरीबन नौ साल military intelligence में।
तो वहाँ पे क्या काम, military intelligence में क्या काम होता है?
बस बता ही दिया तो intelligence क्या रहेगी।
<laughs> फिर भी थोड़ा बहुत मोटा मोटा।
<laughs> मतलब यही होता है कि आप दो तरह की intelligence मानी जाती है, एक खबर दुश्मन की लेना, एक अपनी खबर बाहर जाने से रोकना।
अच्छा। हम्म।
तो मेरा प्रोफाइल ज़्यादा counter intelligence का रहा है, तो उस तो उसी तरह मेरी पोस्टिंग्स भी रही।
अच्छा।
तो बाकी Cyber सिक्योरिटी में काफ़ी काम करा था मैंने।
अच्छा।
तो तब तो 2000 में 2001 में Cyber सिक्योरिटी शुरू शुरू हुआ था, तो इनिशियली भी, और बाकी जो जो ऑपरेशन जहाँ जहाँ ड्यूटी आती जाती है आप करते रहते हो।
शुरू शुरू ही। हम्म। तो ये Cyber सिक्योरिटी में जैसे ये माना जाता है कि कम से कम परसेप्शन है कि जो आई सी I S P R है अपना, ये Pakistan का, अपना नहीं उनका, Pakistan का ये थोड़ा आगे है, मतलब प्रोपेगेंडा में, ऐसे नहीं कह रहा कि सिक्योरिटी में।
या एक ठीक ठीक आपने ठीक वर्ड यूज़ कर दिया, वो प्रोपेगेंडा में काफ़ी आगे है।
हाँ। हाँ हाँ।
मतलब टेक्निकल के देखिए, एक इंट एजेंसी अच्छी वही मानी जाती है जो एग्जिस्ट ही नहीं करती। अगर आपको पता ही चल गया इन्होंने ये करा है तो वो intelligence ऑपरेशन ही क्या हुआ।
हम्म।
तो आईएसआई का नाम या आईएसपीआर का नाम इसलिए इतना ज़्यादा हो जाता है कि ये अपने गाने गाने से नहीं रुकते।
हम्म।
इनको बड़ी मतलब ज़्यादा लाइमलाइट में ये Afghanistan के चक्कर में आ गए थे, जब यूएस और रशिया से इनके इंटरेक्शन होने शुरू हुए, और तो जब 79 में रशिया एंटर करा Afghanistan, उसके बाद अमेरिका को Pakistan के सिर्फ एक्सेस के लिए चाहिए था, तो उस टाइम आईएसआई एकदम पैसा इतना आ गया उनके पास, उनके पास you know resources इतने आ गए, तो वो अपने आप को एक असली intelligence एजेंसी समझने लगे, जबकि वो ज़्यादा प्रोपेगेंडा पे ज़्यादा काम करते हैं।
हम्म। <laughs>
They what they were doing is जो भी उनको टास्क दिया जाता था, तो इंडिविजुअल कैपेसिटी में उन्होंने सिवाय टेररिज्म प्रमोट करने के ज़्यादा कुछ काम करा नहीं है।
हम्म। और अगर अ, मैं Afghanistan पे तो बात करेंगे आ, लेकिन उससे पहले मैं ये पूछना चाहूँगा कि एक ऑफिसर जब जाता है army में बनता है और उसके बाद प्रमोशन होता है और आप तो मेजर तक आपकी रिटायर हुए, तो और अभी इतना काम कर रहे हो, तो क्या ऐसी स्किल्स सीखता है आदमी army में रह के जो अ, शायद बाहर के लोगों को नहीं पता है कि मतलब मानस बना दे है army, तो वो कैसे, क्या क्या ऐसी प्रोसेसेस हैं जो उसको आदमी को सिखाती हैं?
हाँ जी। हाँ, मेन यही होता है कि I think मैं तो अगर अपने सारे तीन साल की एनडीए एक साल की आई मैं पूरी फौज की देखूँ never give up is the basic thing जो मैंने सीखी कि इसलिए बोलते हैं ना वो कि आप फौजी चाहे कॉरपोरेट में हो, चाहे गवर्नमेंट सर्विस में हो, चाहे वो एंटरप्रेन्योर हो, आप उसको कहीं भी बिठा देंगे वो रास्ता ढूंढ लेगा काम करने का।
हम्म। हम्म।
आपको फौजी ज़्यादा कंप्लेंट करते नहीं दिखाई देंगे कि अभी ये नहीं है, अभी वो नहीं है, इसलिए काम नहीं हो सकता।
हम्म।
जनरली एक एटीट्यूड बन जाता है कि मैंने लिमिटेड रिसोर्सेज में ही एक अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव करना है, एक गोल करना ही करना है, चाहे मैं एक ही खिलाड़ी हूँ ग्यारह के अगेंस्ट।
हम्म।
तो <clears throat> ये बेसिक training जो एक, इसलिए आप गांव घर में अपनी जहाँ रहते हो सोसाइटीज़ में आप किसी फौजी से मिलेंगे, एक can do attitude रहता है। I think सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वही सिखाई जाती है। बाकी तो I can not say discipline तो आपको कोई, आपने डिसिप्लिन नहीं सीखा तो ये आपकी गलती है, राइट? उसके लिए आपको फौज की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए कि सुबह उठे और टाइम पे सो गए और पढ़ाई लिखाई करी। लेकिन जो एक एटीट्यूड होता है, जो डीएनए चेंज कर देता है वो एक तरह से इंसान का, कि चाहे आप कितनी भी मुसीबत में हो, आपकी जो training है, परवरिश है फौज में, वो इसी हिसाब से होती है कि आपके पास हमेशा बंदूक भी कम रहेगी, आपकी टीम भी कम रहेगी और पहाड़ भी ऊपर की तरफ होगा, लेकिन लड़ना भी है और जीतना भी है।
हम्म।
तो वो एक मेन जो चीज़ होती है ना, वो सिखाई जाती है, which I think is the most valuable lesson I learn.
हम्म और इसमें देखते भी हैं ना कि आसपास इतने हमारे हरियाणा में तो बहुत सारे हैं तो उनका ये रहता है जैसे वैसे कोई फॉर्मल training नहीं होती मान लो कोई इलेक्ट्रिकल फॉल्ट आ गया तो उन बिजली वाले का इंतजार नहीं करेंगे खुद खोल के और सब ठीक करके भाई वहाँ चलो। ऐसे नहीं कि भाई अरे फ़ोन करो ये करो ये नहीं आ रही वो नहीं आ रही ऐसा मतलब एक चीज़ में बताया लेकिन बहुत सारी चीज़ों में ये होता है कि सब कुछ खोल के अपना आप करके कर देते हैं वो।
और जैसे जो स्पेशली infantry वाले होते हैं, जिन्होंने <clears throat> सालों साल, दस दस बीस बीस साल सिर्फ पहाड़ों में ही बिताए होते हैं।
हम्म।
जैसे हमने भी कार मैं कम, जब कमीशन हुआ था, कारगिल की लड़ाई चल रही थी, तो जब हम कमीशन हुए उसके महीने दो में ख़त्म हो गई, तो उसके बाद इंडियन army ने बहुत सारी नई पोस्ट ऑक्यूपाई करी, नई नई, तो मेरे जैसे सैकड़ों फौजियों को नए नए पहाड़ियों पर भेज दिया था कि यहाँ पोस्ट बनानी है।
हम्म। अच्छा।
अब वो इस तरह तो नहीं है कि जैसे सिविल में होता है, आप घर की <laughs> you know charge लेने जा रहे हो, वो चाबी मिल जाएगी कि आप कल से यहाँ ऑपरेशन शुरू करें।
हाँ। अच्छा।
आप थोड़ा सा सामान लेकर, एक दो टेंट लेकर और ज़ीरो सब ज़ीरो टेम्परेचर में वहाँ पर, और सभी infantry वाले लगे अपने आप, बिजली का इंतज़ाम धीरे धीरे होगा, तब तक लाइट नहीं होगी, मोमबत्तियों लालटेन पे काम चल रहे हैं, राशन लिमिटेड रहेगा, महीनों घर बात नहीं होती थी, तो उस टाइम उस टाइम तो मोबाइल भी नहीं होते थे।
हम्म। हम्म। उस टाइम हम्म।
तो जब आप इन कंडीशंस में एक बार रह लेते हो ना, आपको ये समझ आ जाता है मैं कुछ भी कर सकता हूँ, बस you know I will not give up.
तो ये कॉन्फिडेंस सिखाती है फौज आपको मोस्ट इम्पोर्टेंट
हम्म। तो ये इतनी सारी वैल्यूएबल लेसन्स हैं और आज आप यूथ को देखते हो तो कुछ लोग कहते हैं कि भाई दो तीन साल की तो कम से कम नेसेसरी ट्रेनिंग जो है वो मैंडेटरी होनी चाहिए सभी युवा लोगों के लिए। क्या आपको लगता है कि ऐसा कुछ करना चाहिए? कम से कम मिलिट्री नहीं तो कम से कम ऐसी फॉर्मलाइज ट्रेनिंग जहाँ पे आर्मी के लोग हों, एक क्वालिटेटिव चेंज तो आएगा ना यूथ में अगर आप इस तरीके की दो साल की ट्रेनिंग दो जब वो कॉलेज जाएँ उससे पहले ही।
मैं personally I don't agree to it क्योंकि जितनी लिमिटेड ट्रेनिंग की हम बात कर रहे हैं, वो स्कूल में या एनसीसी में दी जा सकती है।
अच्छा।
हर आदमी को बंदूक चलाना या टैंक चलाने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
क्योंकि ऐस, क्योंकि जब भी ये बात करी जाती है, हमेशा इसराइल का एग्जाम्पल दिया जाता है। इसराइल के केस में वो जियो स्ट्रेटेजिकली ऐसे लोकेटेड है, वो चारों तरफ़ दुश्मनों से घिरे हुए हैं। उनके पास स्ट्रेटेजिक डेप्थ नहीं है, पतला सा देश है। उनकी पॉपुलेशन बहुत कम है। उनको एट एनी गिवन टाइम एक स्टैंडिंग आर्मी पूरी करने के लिए बहुत सारे फौजी चाहिए और अगर लड़ाई होगी तो और ज़्यादा चाहिए।
हम्म।
तो उनके लिए कंस्क्रिप्शन जो उनके लिए नेसेसरी military service एक नेसेसिटी है उनकी।
हम्म।
India में तो अगर 500 लोगों की वैकेंसी फौज की भर्ती होती है, वहाँ तीस हज़ार लोग खड़े होते हैं। तो नंबर एक we are not falling short on man power इस साइड को, इस पॉइंट को साइड पे रखते हुए। जहाँ तक ट्रेनिंग की बात है, फिर मैं बोलता हूँ कि अगर आपको किसी आउटसाइड एलिमेंट की ज़रूरत है आपको ये बताने के लिए कि अपनी सेहत ठीक रखें, थोड़ा भाग दौड़ लें, अपना सुबह टाइम पर उठें, यही बेसिक ट्रेनिंग सिखा सकते हैं अब अभी। भाई we will not take them to guns या intelligence ऑपरेशंस वहाँ तो नहीं जाएँगे। तो उसमें क्या यही है सिर्फ़ कि हमें ये करना पड़ेगा कि आप उसको स्कूल एनसीसी लेवल तक भी आराम से लेकर जा सकते हैं।
उस तरीके की ट्रेनिंग को फॉर्मलाइज करके।
या
हम्म।
क्योंकि अगर आप सारी आ, मतलब सभी को फॉर्मल ट्रेनिंग देने की कोशिश करेंगे <clears throat> एक इंफ्रास्ट्रक्चरल रिक्वायरमेंट भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। And we are not a country of excesses we don't have मतलब जो भी है हम लिमिटेड रिसोर्सेज वाले देश हैं।
तो मतलब आप ये कह रहे हो कि जैसे भाई जो मॉडल काम कर रहा है if you scale it up वो काम नहीं कर सकता उस लेवल पे। जिस तरीके की बीस दस दस बीस बीस लाख लोग आते हैं कॉलेज में जाने के लिए तो उस तरीके के एक साथ अगर उतने लोगों को ट्रेनिंग देनी हो।
एनसीसी भी तो है और वो private colleges can connect with that if they are interested और I don't think कोई भी यूथ को हो सकता है प्रॉब्लम हो मैं तो कॉलेज गया नहीं कभी तो एक ये भी प्रॉब्लम है तो मैं ज़्यादा कॉलेज कल्चर समझता नहीं।
अच्छा। हाँ।
लेकिन I think अगर आप बेसिक फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ ये सब करेंगे तो मेरे ख्याल से तो बहुत लोग मना नहीं करेंगे। और अगर करेंगे तो you already have entire database of people who are not interested. तो I think all all this comes to आपको रिक्वायर आपको क्यों चाहिए हर आदमी फौजी training करे? क्योंकि ये एक जजमेंटल कॉल है। आप सुबह उठ के अपना कसरत कर रहे हैं, कुश्ती कर रहे हैं और भागने जा रहे हैं और खाना खा रहे हैं और स्कूल जा रहे हैं। आप सोच रहे हैं आप बहुत डिसिप्लिन लाइफ जी रहे हैं।
हम्म।
आपका एक कंटेम्प्रेरी है जो सारी रात इंटरनेट पे लगा है, दिन में सो के दो बजे उठ रहे हैं वो। तो we feel वो आदमी इनडिसिप्लिन्ड है। बट मे बी वो IT का आदमी है, उसका ऐसी काम करने का तरीका है। Maybe he works in US hours जब से बीपीओ खुले हैं, पूरा you know एक सर्कल ही, एक पूरा लाइफस्टाइल ही चेंज हो गया है, जिसमें आप देखो तो। तो I think the biggest question that requires to be answer is why do we need it
वो इसलिए मैं, मेरा जो वो है मानना, ये इसलिए नहीं है कि मैन पावर की है, वो तो हमको पता है, बल्कि वो तो कम करने की ज़रूरत है और ज़्यादा टेक फोकस्ड होना चाहिए, ये सब है। मेरा ये है कि आप एक क्वालिटेटिव डिफरेंस तो देखते हो जब आप एक army man की बात कर रहे हो, can do attitude जो है, और वो आप किसी भी फील्ड में चले जाओ, चाहे आप नया बिजनेस शुरू कर रहे हो, चाहे आप सरकारी नौकरी कर रहे हो, चाहे आप प्राइवेट जॉब कर रहे हो, जो वो एटीट्यूड है ना वो सिविलियंस में नहीं है, वो आ, आ, आता भी नहीं है।
of course but but नहीं but also it it takes हाँ but it takes time to build that जैसे
It's very rare. अच्छा, तो आप कह रहे हो मतलब दो साल में ऐसा नहीं है कि आप उनको सिखा दिया और भेज दिया।
पहली पहली बात तो आप दो साल उनको सी एक सोल्जर की soldier has to be efficient soldier effective soldier to make a difference right अगर आप अनट्रेंड कमज़ोर सोल्जर्स को दो साल आपने लिया, साल एक तो उसको ट्रेन करने में लग जाएगा, फिर आपको पता है साल बाद इसने वापस चले जाना है, आप उसको बॉर्डर पे क्यों भेजोगे?
hmm. बिल्कुल।
आप उसको काउंटर इंसर्जी ऑपरेशंस में क्यों भेजोगे?
हम्म।
तो it will be a liability of sorts और आप उसको उतना सिखा नहीं पाओगे जितने रिसोर्स आपके वेस्ट हो जाएँगे इन अ सपोजिट थिंग कि मैं इसको सिखा रहा हूँ। सो I think हमें जितने लोगों को मोटिवेशन है उन्हीं को ज्वाइन करने दो और जिन लोगों को अपना, वैसे आजकल फिटनेस काफ़ी बड़ा टॉपिक हो रखा है तो लोग अपने आप ही भाग दौड़ रहे हैं।
ज़्यादा तो लोग जाने लग गए हैं जिम वगैरह और ये सब फिटनेस पे ध्यान देने लगे हैं, लेकिन एक फिटनेस is one thing, आप समझ रहे हो ना, मतलब आप वो जिम में जाने वाला बंदा और वो जो मेंटल फिटनेस है जो army से आती है।
या और या I I get I I I get your point but आप यहाँ बैठे हो, आपको किसी ने कहा थोड़ी था कि ये चैनल चलाओ आप। You had that attitude right I can do it मैं करूँगा।
hmm.
सो, ऐसा नहीं है कि सिविलियंस में नहीं होगा। ऑन्टरप्रनर्स कितने सॉलिड है लोगों ने हज़ारों करोड़ की कंपनियाँ खड़ी कर दी लोगों ने ऐप्स बना दी अभी इस साल साल में उन्नीस यूनिकॉर्न खड़े कर दिए हैं राइट सो पीपल जो can do attitude is not about हाँ।
बात ये है सर कि जो कर सकते हैं उनको तो ठीक है <laughs> जो नहीं कर सकते हैं, जो इतना डेमोग्राफिक डिविडेंड की जो बात करते हैं, जो वेस्ट हो रहा है, हम देखते हैं ना अपने आसपास कितने सारे यूथ मतलब who can improve, If they get good environment.
<laughs> या
क्या होता है, हम बड़े होते हैं, क्या सब लोगों के पास फॉर्चुनेट नहीं होते हैं कि इतना ये सब मिले। अगर उनको वो उस तरीके की शायद training मिले या उस तरीके के रिसोर्सेज मिले तो शायद उनका लाइफ चेंज हो सकता है। That's what I am saying.
I think a good answer to be that is कि government can open let's say ten such institutes her her state में।
Hmm. That's what I am. जरूरी नहीं है कि मतलब आप army में भेजो, मैं कह रहा हूँ army का के, के तरीके का कोई इंस्टीट्यूट आप बना सकते हो।
हाँ। या तो आप उसको ट्वेल्थ के बाद का रख दें और उस पर वॉलंटियर बेस I think बहुत सारे parents will be happy to send them दो साल के लिए अपने वहाँ training लेके आओ और उसके बाद आपको जो करियर चूज़ करना है आप उस अगर आपने वो training करी है आपको दो एक्स्ट्रा पॉइंट मिल जाएँगे टूवर्ड्स एंट्रेंस अगर आप फौज में जा रहे हो या किसी एग्ज़ाम के लिए अप्लाई कर रहे हो तो उसका एक you connected to आदमी उस स्टूडेंट के फ्यूचर से भी एंड लेकिन कीप it voluntary उसमें भी बहुत आ जाएँगे।
हम्म। हम्म।
This is how I think compulsory करते ही एक्चुअली बाकियों का तो पता नहीं हमारे देश में इतनी रेजिस्टेंस आ जाएगी या turning into militant nation या you know what is the need तो you know how our environment is तो हमें फ्रीडम की शुरू से you know freedom के लाड प्यार से पले देश है तो कंपल्शन एक्सेप्ट नहीं करते।
<laughs> तो मतलब शायद स्कूल से ही ये ऐसे वैल्यूज जो आप डालना शुरू करें किसी तरीके से।
या फैमिलीज़ पे बहुत डिपेंड करता है। I think मतलब आई I would say कि बचपन से ही I can I can talk about my parents my late father my mother <clears throat> उन्होंने शुरू से ऐसे रखा अपना काम खुद करो।
हम्म। हम्म।
सुबह उठ पाँच बजे उठाते थे जाओ खेल के आओ। तो एक थोड़ा कल्चर भी होता है कि वापस आओ अपनी चाय बनाओ अपना नाश्ता बनाओ तब तक उठ के फिर तैयार होके स्कूल जाओ।
हम्म।
फिर हाँ तो फिर पता नहीं उस टाइम इंटरनेट नहीं था या केबल टीवी नहीं था तो थोड़ा फ़र्क पड़ता था।
तभी इंडिपेंडेंट बनते हैं ना।
पर अभी भी I don't think अभी भी अगर सेम सेटअप होता my father my parents would have done the same thing कि वो घर पे बैठा अगर आप बैठे हो तो ही वुड रादर सेंड अस जाओ खेल के आओ थोड़ी देर। तो
अच्छा, वो नहीं, ये नहीं कहते थे पढ़ ले क्या करेगा खेल लिए?
ना पढ़ाई में हम ठीक थे तो उनको पता था कि नंबर तो आ जाएँगे तो खेल कूद मतलब you know सो उस टाइम एक कल्चरल ये भी होता है।
अच्छा। अच्छा।
I think nowadays when I see people मैं तो मैरिड नहीं हूँ मेरे बच्चे नहीं हैं तो मैं
अरे ऐसे कैसे?
अब ऐसे कैसे का जवाब या
मैं हरियाणा में रह के तो बीस पच्चीस साल में ये भाई ब्याह कर ले तो बच क्यों कर गए?
हाँ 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 मैं बच, मैं बचा रहा। बस लीड लीडर्स को फॉलो कर रहे हैं।
<laughs> आत्मनिर्भर।
हाँ तो उसमें यूँ है कि I think थोड़ा सा पैम्परिंग को कम करते हुए बच्चों को बच्चों को भी आत्मनिर्भर you should make them self reliant you should make them more confident अगर आप शुरू से ही अगेन ये डिस्क्लेमर है मेरा I am not expert on this topic पर मेरे भतीजी है भांजे हैं, बच्चे बच्चे मैं देखता रहता हूँ तो मैं तो अपने कज़न्स को, अपने भाई बहन को ये एडवाइस देता हूँ कि अगर आप इनको 10-12 साल तक इतना पैम्पर्ड रखो, पहली बार मिट्टी में पाँव रखते ही फिर उसके यूँ हो जाएगा, ये मैं क्या हो गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप खेलने तो बच्चों को छोटी मोटी चोट तो make them little stronger physical wise and that will result in mental toughness also कि पीपल हाँ sports is one of the greatest thing you can learn one of the greatest teachers actually आप खेलते हो, दो चोट लगती है, गिरते हो टीम वर्क आता है, थोड़ी कॉम्पिटेटिवनेस आता है।
हम्म। स्पोर्ट्स से फ़र्क तो पड़ता ही है। हम्म।
स्पोर्ट्स तो बहुत ही ज़रूरी है लाइफ में।
हम्म।
तो और again I go back to my city शाम को सारा शहर मतलब एटलीस्ट मुझे तो अपना टाइम है, सारे शहर के बच्चे, कोई किस पार्क में खेल रहा है, कोई कहीं स्टेडियम में खेल रहा है, कोई तो everybody has to be out
चार पाँच बजे सारे बाहर निकल के खेला करते।
बिल्कुल बिल्कुल
अच्छा तो इसमें अभी अफ़गानिस्तान पे थोड़ा बात कर लेते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
आ, क्योंकि मैं आपकी कुछ काफ़ी दिन से फॉलो कर रहा हूँ अफ, अफ़गानिस्तान पे काफ़ी आपने वीडियोस भी डाले हैं टॉक्स में भी गए हैं। तो ये जो कहानी हुई वहाँ पे कि सबको लग रहा था कि ये यूएस भी सपोर्ट कर रहा है अफ़गानिस्तान सरकार को अफ, ये अफ़गानिस्तान सरकार के पास तीन चार लाख की army है और ये तालिबानी तो पचहत्तर अस्सी हज़ार के ये हैं टेररिस्ट इनको तो हरा ही देंगे। बिना लड़े रातों रात ये पूरा देश इन्होंने कैसे हड़प लिया? कहीं ना कहीं मेरे को तो ऐसा लगता है कि ये ऐसे जैसे केजरीवाल कहते हैं सब मिले हुए हैं जी।
हाँ हाँ।
तो ये सारे मिले हुए थे पहले से ही डिसाइडेड था। ऐसा कुछ है आप क्या सोचते हो इसके बारे में?
या तो एक एक मैं भी आपसे मोटिवेशन लेके ना टाइम अपने एक दो वीडियो यूट्यूब चैनल मैंने बनाया था, महीने एक में एक आधा छोटा मोटा डाल देता हूँ जब भी।
हाँ।
तो मैंने करा था एक स्पेशल टॉपिक इस पे कि why did Afghan army lose और क्या था कि जैसी द मोमेंट दे कैपिचुलेटेड जैसी Taliban ने टेक ओवर करा, एकदम सब लोग करने लगे, डरपोक हैं ये, भाग गए ये वो।
हम्म। हम्म।
तो मेरा ओपिनियन है ये गलत जजमेंट कॉल है। ये वही अफगान है, चाहे वो अब लाइन की इस तरफ़ Taliban है, चाहे लाइन की इस तरफ़ army है they are one of the best fighters in the world इसमें कोई डाउट नहीं है। किसी मिलिट्री को इस बारे में डाउट नहीं है कि वो लड़ नहीं सकते। लेकिन जो इनके इस तरह से जल्दी टेक ओवर का कारण सबसे पहले, सबसे पहली बात वापस दोहा डील पर ही जाती है, जो फरवरी 2020 में ट्रंप ने शुरू कराई थी, जिसमें उन्होंने अफगान गवर्नमेंट को एक्चुअली थोड़ा साइड पे रखते हुए Taliban से सीधी डील करी।
हम्म। हम्म।
तो ये एक तरह की वैलिडेशन थी कि हम Taliban को ज़्यादा वैल्यू दे रहे हैं बिकॉज़ अमेरिका को दो चीज़ें चाहिए थी मेन कि आने वाले एक डेढ़ साल में जब तक हम इवैक्यूएट कर रहे हैं, हम पे अटैक मत करना, हमारे सोल्जर्स पे।
हम्म।
Which Taliban kept its promise और अमेरिकन सरकार नहीं चाहती थी कि जाते जाते we bye casualties क्योंकि मिलिटरीली जब आप किसी भी ऑपरेशनल एरिया में आए होते हो एकदम या जा रहे होते हो you are the weakest you are least coordinated you are very susceptible to attacks right तो एक ये था और दूसरा था अमेरिका की डिमांड कि आप अपने अफ़गानिस्तान में किसी भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को बेस बनाने की परमिशन नहीं देंगे या सपोर्ट नहीं करेंगे। This was linked to Al Qaeda and ISIS अब जब अमेरिका बैठकर Taliban को ये बोल रहा है कि आप ऐसा नहीं करेंगे, आप ऐसा नहीं करेंगे it is a indication कि आने वाले टाइम में आपका नंबर आने वाला है।
हम्म।
और उसी हिसाब से it became a very big reason कि इस Taliban और फिर अफगान गवर्नमेंट जब इस डील में एंटर हुआ तो ये डिसाइड हुआ था एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनाई जाएगी यूएस के जाते ही, जिसमें Taliban के फैक्ट पार्ट फैक्शन कुछ होगा, जिसमें कुछ सारी माइनॉरिटीज कवर होगी, उज़्बेक, तजीक, पश्तून, ये सारे होंगे।
अच्छा।
एक मतलब जो इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनेगी उसमें सबकी पार्टिसिपेशन रहेगी। लेकिन Taliban से डील करने के लिए सबसे पहला काम जो अमेरिका ने करा था वो ये करा था, मुल्ला बरादर जो हैं उनको Pakistan जेल से रिहा करवाया, साथ में उनके पाँच सात हज़ार फाइटर्स भी रिलीज करवाए।
हम्म। ये वो Pakistan में ही थे?
हाँ, Pakistan में थे, कुछ अफगान में थे, अब मोस्टली अफगानिस्तान में थे।
हम्म। अच्छा।
तो एकदम आपकी स्ट्रेंथ बढ़ गई, आपको वैलिडेशन मिल गई, आपको ये आपको सरकार के साथ बिठा दिया, you are a non state actor, पर आप अमेरिका के साथ डील कर रहे हो बैठ के और एक गवर्नमेंट के साथ डील कर रहे हो, नेचुरली आपका कॉन्फिडेंस एक बढ़ जाता है।
hmm. हम्म।
उसके बाद इनको डेढ़ साल की प्रिपरेशन टाइम मिल गया कि now we will plan our attacks.
हम्म।
इनको पता था टेक ओवर तो हम करेंगे ही और कोई रोक नहीं सकता। तो इसका रिजल्ट क्या हुआ कि now coming to couple of points, ऐसा क्यों हुआ जब एक्चुअली Taliban ने अपने मई अप्रैल मई में जब ऑफेंसिव शुरू करे थे तो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से ही सिग्नल दिया गया था बहुत सारे आर्मी जनरल्स को, बेसिस को कि हमारी डील हुआ है, we will form a inclusive government, तो आप ज़्यादा लड़ाई झगड़ा ना करें। Lot of bases were handed over just like that, क्योंकि <clears throat> army was given a directive कि hand over.
हम्म।
Secondly as I said, Taliban को काफ़ी प्रिपरेशन टाइम मिल गया। थर्डली, अफगानिस्तान की जो गवर्नमेंट है और स्पेशली उनकी मिलिट्री भी है, was one of the most corrupt organisation.
अच्छा।
तो उसमें करप्शन इतनी सीप हो चुकी थी कि वो, क्योंकि इनकी सारी सैलरी अमेरिका देता था पूरी अफगान आर्मी की, पुलिस की, तो वो जो तीन साढ़े तीन लाख का नंबर बोलते हैं वो सिर्फ आर्मी नहीं है, उसमें पुलिस वगैरह इंक्लूड भी होती है, एयरफोर्स इंक्लूड है, फाइटिंग फोर्स जिसको बोल सकते हैं, पर not everybody is a fighting force actually.
हम्म। अच्छा।
तो जब ये हुआ कि आपने अपनी you know अपनी तरफ से एक नंबर प्रोजेक्ट कर दिया, हमारे पास सौ फौजी हैं, आप उनकी तनख्वाह दे दें हमें, अमेरिका ने आपको <clears throat> सौ सोल्जर्स के पैसे दे दिए।
हम्म।
लेकिन study which America carried out दे रियलाइज़ कि उसमें पचास सत्तर हज़ार लोगों की सैलरी वो वॉज गेटिंग पॉकेटेड।
एक्स अच्छा।
तो एक तो ये फैंटम नंबर्स हो गए। सेकेंडली जो सैलरी उनको एक तो बहुत ही कम मिलती थी और बहुत ही और कभी कभी महीनों मिलती भी नहीं थी, वो भी वॉज गेटिंग वो, वो करप्शन की भेंट चढ़ गई।
हम्म।
तो the morale of a fighting soldier was very less, तो which is a very critical factor. मैं कहता हूँ जब हम अपनी army का एग्जाम्पल लेते हैं तो हम देखते हैं कि एक एक आदमी सौ सौ से लड़ रहा है, नेवर गिव्स अप, चाहे जान चली जाए। पर वो क्योंकि आपको पता है आप अपने देश के लिए लड़ रहे हो, आप अपने लोगों के लिए लड़ रहे हो, आप अपने सरकार के लिए लड़ रहे हो, आप there is something that keeps you proud.
हम्म।
वहाँ पे ऐसी कोई they had lost that will to fight for somebody. तो इसी कारण जब एक्चुअली लड़ाई की बारी आई तो सिर्फ सत्तर पचहत्तर हज़ार फौजी थे लड़ने के लिए, वो तीन लाख नहीं थे। तो फिर एक एयरफोर्स बड़ा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट था।
हम्म।
जैसे ही अमेरिका छोड़ के गया वो अपने साथ सारे you know civil contractors, maintenance crew, ये सारा ले गया।
हम्म।
अब एक जहाज़ और एक पायलट के पीछे पंद्रह बीस तीस मतलब एटीसी, मेंटेनेंस, इंजीनियरिंग वगैरह मिला के काफ़ी बड़ी फौज होती है जो which enables the aircraft to fly and operate. वो ख़त्म हो गई तो उनकी एयर पावर वैसे यू नो कुछ ज़्यादा इफेक्टिव नहीं रही।
हम्म।
उसके बाद जब सालों से अगेन एक करप्शन का ये हिस्सा भी था क्योंकि गरीबी इतनी थी, जब ये अफ़गान army को सामान दिया जाता था, बुलेट प्रूफ जैकेट, चश्मे, नाइट विजन गॉगल्स, ये वो, इवन हथियार, गाड़ियाँ, ये बेच देते थे।
हम्म। अच्छा।
हाँ, और वो बेच के कहाँ, Taliban के पास ही जाने थे। There is nobody else to buy. So क्योंकि you know गरीबी इतनी है तो ना केवल आप कमज़ोर होते जा रहे हो, आप दुश्मन को स्ट्रांग बनाते जा रहे हो, क्योंकि आप में इच्छा ही नहीं है लड़ने की।
हम्म।
अगर आप में इच्छा होती लड़ने की, आप अपना हथियार थोड़ी बेच दोगे। और फिर ये हुआ कि Taliban ने पहले रूरल एरियाज लेने शुरू करे।
तो रूरल एरियाज में तो ये बोलते ही है ना कि Taliban के सपोर्टर्स ही हैं वहाँ पे तो।
या तो पर जैसे जैसे वो लेते गए, मान लीजिए हमारा गाँव है कहीं पे और वहाँ हमें पता लगा Taliban आ गया, मैं फौजी हूँ कहीं पोस्टेड हूँ, मेरा माँ बाप वहाँ है, बीवी बच्चे वहाँ है, ये वो, तो ये लोग, इन्हें वैसे ही दिख रहा था कुछ हमारी सिचुएशन है नहीं, तो लोग फौज छोड़ छोड़ के डिजर्ट अपने अपने गाँव चले गए कि let me take care of my family.
हम्म।
इससे बहुत फ़र्क पड़ा। और फाइनली एक ये भी था कि जब Taliban किसी, मतलब दो लास्ट फैक्टर देखिए हैं, एक तो Taliban जब भी किसी एरिया में पहुँचते थे, army अपने साथ लोकल वॉर लीडर्स को लगा मिला के रखती थी।
हम्म।
आपको पता है वहाँ Afghanistan में वॉर लॉर्ड्स हैं और वॉर लीडर्स नहीं, sorry, war lords, tribal leaders, they were part of the thing.
वारलॉर्ड्स। हम्म। हम्म।
लेकिन जैसी ट्राइबल एरिया के जो लीडर्स वगैरह थे, इनको Taliban एक ऑफर भेज देता था कि इतने पैसे देंगे। And again comes back to poverty and corruption, they switch side. Sometimes even army took money and they switched side and they gave up basic.
ये प्राइड की जो बात करते हैं कि वारलॉर्ड्स तो बहुत प्राइड वाले लोग होते हैं, वो ऐसे पैसे में कैसे बिक सकते हैं?
I I don't know मतलब इस तरह के ये जो हाँ ये जर्नलिस्टिक स्टेटमेंट्स आप किसी के लिए भी दे सकते हो and people will fail you those you know ऐसी कोई एथनिसिटी नहीं है नेशनैलिटी नहीं है जहाँ पे लोगों ने, जहाँ पे लोग करप्ट ना हो।
वो कहीं ना कहीं मेरे को लग रहा है आइडियोलॉजी ज़्यादा इम्पोर्टेंट थी कि भाई हाँ। Maybe they were you know taking money from Americans और uh, जो अफगान गवर्नमेंट थी उससे पैसे ले रहे थे लेकिन लॉयल्टी वहाँ पे थी तो time pass कर रहे थे उस टाइम तक।
बिल्कुल quite possible quite quite possible quite possible और और towards the towards the end दिखना लग गया था।
मौका मिलते ही स्विच कर लिया।
उन्होंने पहले महीने में ही उन्होंने पचास साठ परसेंट देश खींच दिया मतलब टेक ओवर कर लिया।
हम्म बहुत तेज़ी से।
सो दे रियलाइज़ कि इनको रोकने का कोई साधन नहीं है तो क्यों, लड़के क्यों मरो? किसके लिए? वाई टेक कैजुअलिटीज तो ज्वाइन देम तो उस चक्कर में लास्ट जो था, जो अफगान आर्मी की ट्रेनिंग अमेरिकन ने करी थी, वो अब मैं अगर आपको ऐसे ट्रेन करूँ कि आपको जब भी लेट से ये यूट्यूब वीडियो बनाना है, ये माइक होगा, ये हेडफोन्स होंगे, कैमरा होगा, लाइट्स होगी, ये सब होगा।
हम्म।
और जिस दिन वीडियो बनाने की बारी है, मैं ये सब ले जाऊँ और आप सड़क पे खड़े हो, आप बोलो बना, अब मैं आपको बोलूँ बना लो video, you will not find it easy to make that video, rather nearly impossible.
हाँ। हम्म।
इसका पैरेलल ये था कि जब भी अफगान आर्मी ऑपरेशंस पे जाती थी, उनके साथ पूरी इंटेल जाती थी, एयर कवर जाता था, सैटेलाइट कम्युनिकेशन जाता था, मेडिकल सपोर्ट जाता था, कुछ you know S U S U कह रहा हूँ, सॉरी, हमर्स वगैरह जाते थे, Humvees.
हम हम भी
So when they took all of that away, that kind of specialized support, Afghan army didn't know how to fight.
हम्म।
कि अब तो हम सिर्फ एक आदमी रह गए हैं बंदूक के साथ। और फिर अफगान आर्मी ने ये भी देखा कि जो लोग कैप्चर हो रहे हैं उनके साथ Taliban क्या ब्रुटैलिटी से पेश आ रहा है, they would shoot them, war crimes basically. So उन्होंने कहा if there is a chance even one percent of losing, I will still not take that risk and rather surrender और run away. So it was मतलब in the end it all comes down to that मैं अफगान आर्मी के लड़ने की क्षमता पे क्वेश्चन नहीं करूँगा, किसी को भी नहीं करना चाहिए, बट सिचुएशन ऐसी हो गई थी कि जो इंडिविजुअल ब्रेवरी और स्टैंड लेने का स्कोप ही खत्म हो गया था।
हम्म।
कि आपको गवर्नमेंट हैड कोलैप्स्ड, वो कभी उनका मिनिस्टर फायर कर देते, कभी उनका जनरल फायर कर देते, कुछ रीइंफोर्समेंट का स्कोप नहीं था, कुछ सपोर्ट का स्कोप नहीं था, कहीं से ऑर्डर नहीं आ रहे थे। Everybody was left to themselves कि अपना अपना देख लो, लड़ सकते हो, नहीं तो you know अब तो भगवान भरोसे। तो
भाँग का भी कुछ फैक्टर था क्या? वहाँ भाँग बहुत खाते हैं ना उधर।
हाँ, मैंने एक, एक, एक
एक वीडियो भी आया था यूएस फोर्सेस कि वो जो उनके ये सैनिक होते थे उनके साथ काम करते थे लेकिन जब भी वो जाते थे उनके साथ तो वो खाते रहते थे ऐसे ही।
या, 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 या मैं आई थिंक ये वो नेटफ्लिक्स वाली नाइन इलेवन वाली डॉक्यूमेंट्री में कोई बोल रहा था, शायद उसमें था या कोई
अच्छा। वो पक वो दिखा रखा है पकड़ रहे पकड़ रहे क्या खा रहा है क्या दिखा मुँह।
नहीं नहीं ऐसे तो उसको <laughs> उसे तो रिकॉर्ड नहीं कर पाया, पर उसमें शायद किसी का कमेंट था ये कि देवर मतलब ये जो अमेरिकन सोल्जर्स थे दे वर हाईली शॉक्ड कि क्या होता है ड्यूटी पे आ, हमारी फौज में भी दुनिया की मोस्टली फौज में ड्यूटी पे आप दारू वारू नहीं पीते और मतलब ड्रग्स तो बहुत मतलब यू कांट इवन इमेजिन तो लेकिन जब आप देखते हो कि एक्टिव ड्यूटी पर पेट्रोल पर जा रहा है एम्बुश पर जा रहा है और उसमें फिर वो ड्रग्स ले रहा है या गांजा पी रहे हैं और वो तो कोकीन भी बोल रहे थे क्योंकि वहाँ बहुत फ्रीली अवेलेबल है।
हम्म। हाँ। हम्म। उगती है वहाँ तो खेती होती है पूरी।
हाँ हाँ, मतलब दुनिया की मेजर परसेंटेज वहाँ से आती है।
हम्म।
तो फिर American lost their faith in their soldiering you know कि यार ये
बट उससे क्या रियल में उनको तो आदत हो गई होगी ना फर्क क्या पड़ता होगा उनको?
नहीं नहीं आदत कितनी भी हो जाए पर ड्रग आपको इफेक्ट तो करता ही है। आप वो जैसे होते हैं ना तरह तरह के ड्रग आपको तरह तरह से इफेक्ट करते हैं। तो मतलब ऐसा नहीं कि मेरे को एक्सपीरियंस है पर जैसा बोला जाए जितने टेररिस्ट वगैरह भी पकड़े जाते हैं मारे जाते हैं वैली उनके पास हमेशा ड्रग्स होते हैं।
हम्म। अच्छा।
हाँ क्योंकि उस तरह की you know confidence को बिल्ड करने के लिए एकदम कि जैसे होता है ना जिसको बियर मसल्स बोलते हैं जैसे दारू पी के एकदम आदमी जोश में आ जाता है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो उसी तरह से ये ड्रग्स पी के एकदम उसे लगता है मैं इनविंसिबल हूँ now I can fight anybody.
वहाँ पे गलतियाँ भी होती होंगी फिर।
मारे तो जाते हैं। तो वो मतलब वो एक बस वो वो होता है कि उनको उनको लगता है लेकिन सामने वालों को नहीं लग रहा होता।
हम्म।
तो
इसीलिए प्रोफेशनल आर्मी का फर्क होता है ना।
बिल्कुल मतलब आप कुछ भी बोले इन द एंड किसी भी वॉर में किसी भी लड़ाई में डिसिप्लिन आर्मी will prevail.
हम्म।
शुरू में कोई धक्का दे के आगे चला गया पीछे हो गया थोड़ा but a discipline army which follows rules principles operations formations will win. Why did Roman you know Roman created such a big empire Romans इतनी डिसिप्लिन आर्मी थी। अब आप चंगेज खान की इतनी बढ़िया क्योंकि वो चाहे कैसे भी चाहे उनके घोड़े पे वो they were suppose to be very wild warrior but जहाँ तक ऑपरेशंस की बात है मिलिट्री ऑपरेशंस की they were very disciplined followed them very well so Indian army ने Pakistan का ये भूत क्यों बनाया था हर, हर लड़ाई में? They very discipline soldier वो थोड़े हवा में रहते हैं तो that is the reason they bring in irregulars तो उनको कैसे डिसिप्लिन कर पाओ
hmm. और हम्म। तो ये जो अभी अ, यहाँ पे Galwan में हुआ था अ, उसमें आपको लगता है कि जो चाइनीज़ जो बोलते हैं पीएलए के जो ग्राउंड फोर्सेस हैं वो उतने कॉम्पिटिटिव नहीं हैं At least hand to hand और क्लोज कॉम्बैट में जितनी इंडियन army है। ये ऐसे ही स्टेटमेंट बहुत बड़ा स्टेटमेंट है बट बिलीवेबल नहीं लगता क्योंकि चाइना भी ऐसे छोटा मोटा देश नहीं है, बहुत पावरफुल कंट्री है।
या
तो क्या उनकी army को अंडर एस्टिमेट इस तरीके से करना कि वो उतने अच्छे मतलब फाइटर्स नहीं हैं या डिसिप्लिन नहीं है या उनका एक्सपीरियंस नहीं है, ये कहाँ तक कहना ठीक होगा?
तो इसके दो आस्पेक्ट हैं अरे कि let's say army versus army China हमसे काफ़ी आगे।
हम्म।
क्योंकि इट जब army versus army लड़ रही है तो उसमें मिसाइल्स भी आएँगी एयर एयरफोर्स भी आएगी टैंक्स भी आएँगे आर्टिलरी भी आएगी, वो उनके पास हमसे काफ़ी ज़्यादा है और एडवांस भी है। लेकिन जब बात ये फ़िज़िकल वन टू वन की आ जाती है या स्पेशलाइजेशन इन माउंटेन वॉरफेयर या specialisation in counter insurgency operations उसमें इंडियन army उनसे काफ़ी आगे है, काफ़ी क्या बहुत आगे because we have been handling counter insurgency counter terrorism high altitude in J and K एक अग्रेसिव पोस्चर पे।
हम्म। अच्छा।
एक ये नहीं है कि आप हनी हनीमून पोस्टिंग पहाड़ पर बैठे हैं, रोज फ़ोटो खींच रहे हैं, ऐसा नहीं है।
हम्म।
आपको वहाँ सारे ऑपरेशंस करने पड़ते हैं। तो इसीलिए जो एक एक्सपीरियंस होता है,
थोड़ा गुरिल्ला टैक्टिक्स का।
बिल्कुल वो भी, वो धीरे धीरे आपको एक बेटर सोल्जर बनाता रहता है। जो आप, जो चीज़ आप डेली कर रहे हो, कर रहे हो, कर रहे हो, you know it's like muscle memory. कई चीज़ें आपको बस फिर, लेकिन चाइनीज़ को सोचना पड़ेगा। They have never fought, मतलब उन्होंने ऐसी कोई मेजर लड़ाई लड़े नहीं है बासठ के बाद, जहाँ पे उनकी army टेस्ट हो जाती।
हम्म।
हम तो लगातार लड़ते आ रहे हैं और चालीस साल तक जे एंड के में लड़ ही रहे हैं।
हम्म।
तो I will agree that they could be a bigger stronger army, पर जहाँ तक पर्सनल वन ऑन वन की बात है और एक्सपीरियंस इन माउंटेन वॉरफेयर की बात है, Indian army is much ahead.
बासठ की बात करें तो आपको क्यों लगता है कि वहाँ पे हारे? क्योंकि उस समय तो उनके पास टेक्नोलॉजी में भी उतनी आगे नहीं थे वो।
और हमने actually there was no deployment, मतलब the borders were very loosely held. बासठ से पहले तक तो uh, मतलब there are lot of statements that prove this कि Pandit Nehru was not very keen on maintaining a large army.
हम्म। Hmm.
Rather वो उसके कुछ एनेक एनेक्डोट्स भी हैं जहाँ पे उन्होंने ऐसी बातें बोली, बट ना ही army पूरी तरह सप्लाइड थी।
वो कहते थे पुलिस से ही काम चल जाएगा, army की क्या जरूरत है। हम्म। हम्म।
They might, Chinese के पास मिसाइल ना हो, लेकिन उनके पास जूते तो थे।
हम्म।
हमारी army उस time you know PT shoes में लड़ी है, और पुरानी वो थ्री not three राइफलें जो आप चार भी चलाओगे उंगली उतरने को हो जाती है। उसके बाद विंटर इक्विपमेंट नहीं था, उनको पहाड़ों में भेज दिया।
हम्म।
तो जिस ब्रेवरी से लेट से रिजांगला में जैसे फौज ने बहादुरी दिखाई, मेजर थापा, ये ये तो मतलब दिस इज़ वर्ल्ड क्लास मतलब एग्ज़ाम्पल है पूरी दुनिया में पढ़ाए जा सकते हैं बहादुरी क्या होती है। लेकिन फिर भी आप उसको ओवरकम नहीं कर सकते थे, ना तो आप तैयार थे, जिसको बोलते हैं, इनको इंडिकेशन आते रहे बट ये मानने को तैयार नहीं थे हमारी सरकार की, हम पे अटैक भी हो सकता है।
हम्म। हम्म।
ये मतलब they were living in their own delusional about it ये तो वही हिंदी चीनी भाई भाई, ये तो you know लेकिन जब तक वो सिर पे आ नहीं गए तब तक आपको पता ही नहीं था।
हम्म।
और उसके बाद I not get into details क्योंकि वो काफ़ी क्रिटिसिज्म you know discussion बन जाता है।
हम्म।
बट uh, काफ़ी मुश्किल था उस टाइम आर्मी को वो लड़ाई भी लड़ना।
एक बुक भी आई थी शायद काफ़ी अच्छी थी द war that wasn't.
That wasn't या
तो मतलब वो वॉर थी ही नहीं एक तरीके से बिना बात में जब तक ख़त्म ही हो गई जब तक लड़ने की पोजीशन में आए तब तक।
या जब भाई जब तक वी ऑर्गेनाइज आवरसेल्व्स तो बिल्कुल ठीक है वो अच्छी बहुत it's a very good book actually
वापस अगर अफ़गानिस्तान पे जाएँ तो अभी Pakistan थोड़ा खुश हो रहा है कि फाइनली उनको मौका मिल रहा है मौका मौका। उनका क्रिकेट में तो नहीं जीत पाए बेचारे लेकिन अभी सोच रहे हैं कि भी अफ़गानिस्तान में सिंपैथेटिक सरकार अब आ गई है Taliban की तो शायद भारत के खिलाफ उसको यूज़ कर सकते हैं। आप इसको किस तरीके से देखते हैं? और भारत वाले थोड़े कम से कम सोशल मीडिया पे मैं जितना देख रहा हूँ काफ़ी मतलब निराशा सी है अरे यार अब फिर से वो कश्मीर में ये शुरू कर देंगे आतंकवाद। तो इसको कैसे देखते हो आप दोनों दोनों कंट्रीज़ के लिए भारत के लिए भी और Pakistan के लिए किसके लिए Taliban ज़्यादा खतरनाक होने वाला है?
सी पहली बात तो लेट से Afghanistan को अगर एक एंटिटी समझ के बात करी जाए Afghanistan की कोई भी सरकार रही हो, चाहे वो पहले उनके राजा थे ज़ाहिर शाह इकहत्तर तिहत्तर तक, फिर उनके वो दाऊद आए, फिर उसके बाद ये जो कम्युनिस्ट गवर्नमेंट्स आई, फिर डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड आई, फिर Taliban आई, फिर इलेक्टेड आई।
हम्म।
किसी ने भी आज तक कश्मीर में घुस के लड़ने के लिए ना तो प्रॉमिस किया है और ना ही कमिट किया है, ना ही इंक्लिनेशन दी है कि हम आपका साथ देंगे।
हम्म।
Pakistan ने सब हथकंडे लगा लिए। इवन Taliban की सरकार जो उन्नीस सौ छियानवे से 2001 तक थी, जब वो अपनी पीक पावर पे थे, तब भी Pakistan उनको कन्विंस नहीं कर पाया था कि कश्मीर में आइए, हमारे साथ लड़िए। क्योंकि Taliban, क्योंकि Afghanistan again Afghanistan as a country समझता है कि I will not get crushed और sandwich between India and Pakistan rivalry क्योंकि मैं एक टाइम पे दोनों दुश्मन नहीं बना सकता।
हम्म।
क्योंकि Pakistan को तो वैसे ही नफरत करते हैं सारा Afghanistan, वो पहले भी करता था अब भी करता है।
हम्म।
ये तो उन्होंने Taliban की मदद कर दी, पर अब इनकी स्टोरी अभी शुरू होगी Pakistan की। I will come to that.
लेकिन India being a major regional power और India हमेशा Afghanistan की तरफ़ बहुत अच्छा रहा है which Taliban also recognise Taliban ने बहुत टाइम में, पिछली सरकार में भी, अभी जो इंडिकेशन देते हैं वो, यही रहता है कि India से हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम कभी कश्मीर में इंटरफेयर नहीं करेंगे। फॉर लिप सर्विस वो ऐसा बोल देते हैं, हम चाहते हैं कश्मीर इशू सॉल्व हो जाए, शांति तरीकों से वो सब ठीक है but they will not commit any forces to it जो नाइन्टीज़ में कुछ let's say Afghan terror foreign terrorist मारे भी गए थे, वो इंडिविजुअल मर्सिनरीज थे, जो आईएसआई ने अपनी इधर उधर लिंक से मतलब यही करती है लिंक हायर करके यहाँ भेजे थे हिंदुस्तान में उपद्रव मचाने के लिए।
हाँ सभी बोलते हैं। हम्म। कुछ आर्म्स एंड एमिनेशन भी थे जो जैसे कलशनिकोव्स आते थे वो सीधा जो कम्युनिस्ट से कैप कैप कैप्चर होते थे वो वहाँ पे भेज देते थे।
या बिल्कुल बिल्कुल।
शायद वो पैसे से डायरेक्टली कर देते हों।
It was a contract kind of thing ये मर्सनरीज कॉन्ट्रैक्ट पे आते थे कि आपको कश्मीर में एक साल रहना है या दो साल रहना है, उसके इतने पैसे जैसे वापस आओगे, आपको मिल जाएँगे, अगर आप मारे गए आपके परिवार को दे देंगे।
hmm हम्म। ठीक।
It was a mercenary routine it was not Taliban thing secondly India को इसमें खतरे की कोई ज़रूरत नहीं। नंबर एक तो नाइन्टीज़ में टेररिज्म वो पहले धक्के में जो भी कर गया Pakistan, क्योंकि हमारी बॉर्डर फेंसिंग नहीं थी, हम कुछ ट्रस्टिंग थे कि हमने नहीं सोचा था ये ऐसे होगा। और शुरू में वो you know जब कश्मीरी पंडितों को उन्होंने ड्राइव कर दिया, सब कर गए वो शुरू में, क्योंकि let's say India was also taken a little bit by surprise and it was not a मतलब मैनेजमेंट इश्यूज़
हाँ हम एटीज़ की बात कर रहे हैं जहाँ पे आपका ये लगा लो कि बीस साल में युद्ध भी नहीं हुआ था Pakistan से और ऐसा कोई लड़ाई भी नहीं होती थी।
या
क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का इतना कॉन्सेप्ट था ही नहीं।
या everybody was focus towards Punjab लेकिन कश्मीर में ऐसा एकदम it took off मतलब कश्मीर इशू चल तो आज़ादी से रहा था, लेकिन ये इतनी वायलेंस ऐसे बढ़ जाएगी और टेररिज्म एक्टिवेट हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
लेकिन अभी हमें तीस साल हो गए हैं। अभी भी है वेरी स्पेशलाइज्ड फोर्सेस यूनिट्स पूरा बॉर्डर सील शट है। कोई इक्का दुक्का इन्फिल्ट्रेशन सुनने में आती है अब मुश्किल से। और उसके बाद the entire zone is covered very well अब वो Pakistan army मतलब ये तो शर्म की बात तो Pakistan army के लिए है, हमारे लिए नहीं कि आप वही मिलियन प्लस फौज हो एयरफोर्स में और आप वो पचास हज़ार उन लोगों को बोल रहे हो जिनके पास सिर्फ़ हाथ में बंदूकें, आपके पास मिसाइल टैंक सब कुछ है।
हम्म। हाँ।
तो एक्चुअली उनकी इंसल्ट है अगर वो ये बोलते हैं कि हमने इनको बुलाया मतलब तुमसे कभी भी कुछ नहीं होगा, कभी तो कुछ कर लो।
हाँ। <laughs> दस लाख नहीं कर पाए तो पचास हजार क्या करेंगे?
हाँ तो ऐसा नहीं, ऐसा India doesn't have to worry actually and it will not come to Taliban will not आपके पास पचास सत्तर हज़ार लोग हैं, मान लीजिए अभी उनकी सरकार है, उनको तीस तीस हज़ार लोगों ने और ज्वाइन कर दिया, एक लाख हो गए।
हाँ। हम्म।
आपको देश भी तो चलाना है ना, और ये देश आप वो you know by force चला रहे हो, enforcing your law, you enforcing your government, it is not a democratically elected government. साथ में एक रेजिस्टेंस चल रही है पंजशीर में, साथ में इधर उधर अभी I S के पी से इनकी कभी लड़ाई हो जाएगी, कभी इनके फैक्शंस आपस में लड़ने लग जाते हैं,
हम्म। क्योंकि Taliban एक चीज़ नहीं है ना, वहाँ पे पचास फैक्शंस हैं, तो आप उनको कैसे कंट्रोल करोगे? तो इंटरनली आपका इतना काम है करने के लिए।
या वो मैन पावर कहाँ से स्पेयर करेंगे?
हम्म।
तो कि क्या बोलेंगे कि चलो पाकिस्तानियों आप, हम आपको इतना प्यार कर अपना देश छोड़ देते हैं, हम आपके लिए ऐसा कहाँ होने वाला है?
चलो ये अ, मतलब ये तो बात है कि भाई India को अ, कोई भी चिंता करने की बात नहीं है।
नहीं, कोई I would take it that far, कोई भी चिंता करने की बात नहीं है। अफगानिस्तान से पाक, पाक अफगानिस्तान से Pakistan का सबसे बड़ा फ़ायदा ये हो जाता है कि वो वहाँ पे ट्रेनिंग कैंप्स और रिक्रूटमेंट में स्पाइक आ जाएगी।
मतलब इतना है कि हम रेजिस्ट कर सकते हैं। अच्छा।
पहले जब तक यूएस था, अब पहले जब <clears throat> नाइन्टीज़ में Taliban के टाइम कुछ एरियाज हैं, नूरिस्तान, खोस्त, ये सारे जहाँ पे Pakistan ट्रेनिंग कैंप चलाता था, एच एम के, एच यू ए के, ये सारे।
हम्म।
अब वो तो वो डिनाइबिलिटी हो जाती है, हमारे तो नहीं है, अफगानिस्तान में है।
अच्छा। हम्म। हाँ, तो वो उसमें फिर वो बात आ जाती है ना, आपको बोला था कि आप यहाँ पे Taliban को कि आप यहाँ पे अपने किसी भी दूसरे देश को या टेररिस्ट कैंप को नहीं चलने देंगे।
अब वो हाँ, पर Pakistan की यही बात है ना, मतलब वो उस लेवल के बेशरम है कि वो बोलेंगे हम तो इनकी army को training दे रहे हैं, अपने रिक्रूट ट्रेन कर रहे हैं।
हाँ वो
मतलब दे, उन्होंने सिवाय ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन खड़े करने के लिए ज़्यादा कुछ किया नहीं उनकी फौज ने।
हाँ।
तो वही बात है, लोग पूछते रहते हैं मेडल किस बात की लगा के ठीक है, तो हाँ
<laughs> हारने की। तो जैसे अभी क्या है कि ये जो सर्जिकल स्ट्राइक्स हैं जो अक्रॉस द बॉर्डर होती हैं क्या टेररिस्ट कैंप्स में, तो उनको शायद एक फ़ायदा ये हो सकता है कि वहाँ पे ना लगाने की बजाय अफगानिस्तान साइड में लगाएँ and they just have launch pads there.
हाँ जी, एग्जैक्टली। Recruitment भी जनरली क्या होती है इन केसेस में, जो फार रिमोट एरियाज होते हैं जहाँ पे, जैसे Taliban जब बना था तो ये जो ड्यूरेंड लाइन है बिटवीन Pakistan एंड अफगानिस्तान के साउथ के जितने इधर मदरसाज हैं जो ये देवबंदी फॉलो करते हैं, वहाँ पे फजलुर रहमान की आइडियोलॉजिकल टीचिंग और यू नो गवर्नमेंट सपोर्ट से फिर Taliban खड़ा किया गया था।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ से रिक्रूटमेंट के लिए उनको बहुत कैंडिडेट मिल जाते हैं बिकॉज रेडिकलिज्म ज़्यादा है, गरीबी ज़्यादा है, तो ये उनको बेनिफिट ज़रूर होगा, which is something India has to look out कि there could be a push in infiltration and all, but as जैसा मैं कह रहा था, the borders are pretty well sealed now, पहले वाला नहीं, नाइन्टीज़ का वाला बात नहीं।
वही बात, गरीबी भी है, गरीबी भी है। हम्म। तो लेकिन जो Pakistan को कितना अ, चिंता हो- करने की जरूरत है जितना वो नहीं कर रहे हैं।
Pakistan के तो दिन शुरू हो गए।
अच्छा।
मैंने वो लास्ट थोड़े दिन पहले स्वराज में लिखा था आर्टिकल, पढ़ना कहा था द टाइम हैज स्टार्टेड।
हम्म।
इन्होंने अपने मतलब सालों की, पचहत्तर साल इनके भी हमारे इंडिपेंडेंस के, इनके क्रिएशन के, आ, आज तक इतनी बड़ी गलती नहीं करी होगी जो इन्होंने अब करी है। They have a tendency of looking at quick solutions India जो है India के टफ पीरियड्स भी आए but India has always been a strategic country हम लंबे प्लान बनाते हैं, लंबा सोचते हैं, कोई बात नहीं, आज गरीबी है, काट लेंगे, कम खा लेंगे, लेकिन वैक्सीन हम अपनी बनाएँगे you know industry हम अपनी ही खड़ी करेंगे, हम किसी से मांगेंगे नहीं। तो India का भी काला फेस था जब you know economy का जब लाइसेंस राज था banks got nationalise this that वो भी काफ़ी बुरा टाइम था हमारा।
हम्म।
नाइन्टी से जब हमने लिबरलाइजेशन प्राइवेटाइजेशन करा we been doing very well nineties में Pakistan की जीडीपी हमसे ज़्यादा होती थी जब नाइन्टी शुरू हुआ था।
हम्म। इक्वल सा ही चल रहा था ग्राफ।
ऑलमोस्ट चालीस परसेंट अब हम उनसे चालीस परसेंट आ गए।
हम्म।
तो जो तो उन्होंने ये आसान सोल्यूशन निकाल लिया। अभी सेवेंटी नाइन एटी में जब अमेरिका ने उनको पाल लिया कि आप बस ये सब करें, मुजाहिद बनाए, हमें रास्ते दें, उन्होंने तरीका ढूंढ लिया कि पैसे यहाँ से कमाओ, मेहनत क्यों करनी? तो और आज उनका डेट में बुरा हाल है। मतलब वो डेट की ईएमआई देने के लिए डेट ले रहे हैं। <laughs> मतलब
इतना कर्ज हो गया।
इतना कर्ज हो गया। और ये तो तब है जब पिछले 20 साल में जब अमेरिका वहाँ था 19 बिलियन डॉलर अमेरिका ने उनको दिए, या तेरह और उन्नीस बिलियन तेरह या उन्नीस की फिगर है तेरह बिलियन डॉलर नेटो ने उनको सिर्फ़ ट्रांजिट और एक्सेस रूट्स वगैरह के लिए।
हम्म।
इतना पैसा तो उनको सिर्फ़ ग्रांट पे इस इस काम के लिए मिला है। उसके अलावा बेइंतहा ग्रांट्स उनको मिली है दुनिया जहान से। Just because you know they were
पहले जो मुजाहिदीन का फेस चला था एटीज़ में वो एक मूवी भी आई थी चार्ली विल्सन वॉर।
Charlie Wilson
हाँ वो उसमें वो एक सेनेटर था और उसके थ्रू हाँ चार्ली विल्सन और उसके थ्रू फिर
Charlie Wilson एक्चुअली चार्ली विल्सन की गर्लफ्रेंड थी, वो कन्विंस थी तो शी कन्विंस्ड हिम और चार्ली विल्सन ये वो आदमी है जो बड़ा फ़ेमस है इसकी फोटोग्राफ्स वगैरह अफ़गानिस्तान में जाके इसको बड़ा शौक था रशियन हेलीकॉप्टर गिराने का, क्योंकि अमेरिकन वो स्टिंगर मिसाइल्स दे रहे थे।
उसकी एक गर्लफ्रेंड थी। हाँ। हाँ हाँ। हाँ। हाँ हाँ हाँ। स्टिंगर हाँ।
तो इसने वहाँ पे मुजाहिदीन को बोला कि किसी तरह एक रशियन हेलीकॉप्टर बुलाओ, मैं भी गिराऊँगा। उन्होंने कहा, ठीक है भाई, जब आप हमें <laughs> अरबों रुपए दे रहे हो तो एक कर देंगे आप।
हाँ।
तो उन्होंने काफ़ी जगहों पे आग वाग लगा दी, टायर खेत खुद जला दिए ये वो, और ट्रैक्टर ट्रुक्टर चला दिए, धुआँ उठ गया, ताकि रशियन से दूर से देख उनको लगे कुछ हो रहा है, दिल सेंड।
हाँ। हाँ।
पर बाई चांस उस दिन आया नहीं कोई Russian, they didn't take the bait, तो he did not get to fire that missile.
अच्छा। हाँ हाँ।
तो तो उसके कारण the initial fund that was approved for Mujahideen was five five million dollars
हाँ CIA का। और वो मैच भी किया था सऊदी ने।
Saudi. नहीं, मैं कह रहा हूँ the first time जब अमेरिका ने बोला कि ओके हम जाके अफ़गानिस्तान में we will pull push Soviets out, the budget approved for CIA was five million dollars which actually reach to nine billion dollars.
हाँ। hmm.
तो इतना मतलब, और it was match dollar to dollar by Saudis.
तो पैसे की तो Pakistan को कमी नहीं रही। तो उसी कारण उसी कारण करप्शन इतनी ज़्यादा है। मतलब आप एक कोई मैं एग्जांपल देता हूँ, मैंने बहुत तरह का करप्शन सुना है। इनके तो एक जनरल ने अपने वो 125 रेस्टोरेंट खोल दिए, पापा जॉन पिज़्ज़ा पच्चीस रेस्टोरेंट।
एक सौ पच्चीस?
ये मैं फिर भी मान सकता हूँ। अब मैं बताता हूँ, इनके एक जनरल इंडोनेशिया में जब उनकी पोस्टिंग खत्म हुई, वो एम्बेसी की बिल्डिंग बेच आए। <laughs> तो बिल्कुल जो जो बंटी बबली टाइप स्टोरी।
क्या बात कर रहे हो?
भैया तो एक लेवल होता है करप्शन, वो एम्बेसी की बिल्डिंग बेचा है।
तो इतना ये तो है ना दिमाग है।
हाँ, मतलब नहीं भाई
उस तरीके से देखो आप अभी पहले पूरा वहाँ से पैसा खाया अमेरिका से अभी चाइना से खा रहे हैं।
या तो नहीं अब खाना शुरू करेंगे actually.
हाँ।
What Pakistan has done is और वांट्स टू डू इज कि हम अफगानिस्तान का गेटवे बने, क्योंकि हमने दुनिया को ये दिखा दिया अफगानिस्तान बात करने लायक नहीं है।
हम्म।
ये Pakistan का बड़ा सटल प्रोपेगेंडा है कि ये तो बिल्कुल Taliban है, ये तो मतलब you know हाँ बात करना नहीं आता इनको, हम इनको मैनेज कर रहे हैं।
इनको बात करना नहीं आता। हम्म।
तो आपको जो बिजनेस डील करनी है, ट्रेनिंग करनी है, कुछ रिसोर्स लेना है, कुछ माइन लगानी है, कुछ सड़क बनानी है, हमसे बात करें।
हम्म।
But Taliban are very capable people that way, they have very good leaders. और ये जो नेगोशिएशन डील्स हैं, जैसे ही उन्होंने कैप्चर करा है, आप किसी को पसंद ना करें एक बात है, हमें Taliban पसंद नहीं, लेकिन आपकी किसी की कैपेबिलिटी को अप्रिशिएट करना इज ऑल्सो लर्निंग। तो Pakistan is in for a very rude shock, क्योंकि एक अफगानिस्तान Taliban है, एक Pakistan Taliban है जिन्होंने Pakistan आर्मी का बैंड बजा रखा है 2007 से, टीटीपी, तहरीक Taliban Pakistan.
हम्म। हम्म। टीटीपी। हम्म।
ये जब एक रात को दस, यूँ लगा लीजिए 10 सितंबर 2001 को Pakistan आर्मी और Taliban पार्टी कर रहे थे एक साथ, एकदम वहाँ नाइन इलेवन हुआ, सॉरी 8 सितंबर को, एकदम वहाँ नाइन इलेवन हुआ, दस सितंबर को, नाइन इलेवन हमारा फॉर्मेट अलग।
हम्म। वो पहले उधर हाँ।
But next day just because of money Pakistan turned against Taliban.
हम्म।
तो जब उन्होंने अपने ट्राइबल एरियाज में ड्रोन अटैक्स करने शुरू करे, तो these people united and they create TTP, जिन्होंने अब तक Pakistan आर्मी के हजारों सैनिक मार चुके हैं।
हम्म। हम्म।
तो अब Pakistan ने has hedged its best bets in Afghanistan, thinking कि Taliban Afghanistan इनको कंट्रोल कर लेगा, इनको टेम कर लेगा और हमारी ज़िंदगी आसान हो जाएगी।
हम्म।
जबकि मैं ये मानता हूँ कि in the end Pashtuns will join hands together rather than owing their loyalty to Pakistanis.
हाँ वो उनके साथ जाने से अच्छा तो उन्हीं के साथ जाएँगे।
नहीं, वो अपने भाइयों के साथ हाथ जोड़ेंगे।
बिल्कुल।
तो इसीलिए इसीलिए इधर लड़ रहे थे उधर अब तो Taliban वहाँ आ गई। और वीडियोस हैं वो जो आके Taliban फेंस पे सिक्योरिटी पे Pakistan आर्मी वालों को बोल रहे हैं अगला नंबर तुम्हारा है।
हम्म।
तो तो पहले तो ये this situation will become uncontrollable. Secondly China के लिए Pakistan as a proxy wants to maintain Afghanistan.
हम्म।
Also उनके नॉर्थ में और चाइना के शिंजियांग में एक और ऑर्गेनाइजेशन है militant organisation E T I M करके ईस्ट तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट जो कि यूगर मुस्लिम्स को में अगर फैल गई तो बहुत बढ़ जाएगी।
हम्म। हम्म।
चाइना चाहता है वो कंटेन रहे। इसलिए वो Taliban से हाथ मिलाता है कि आप इनको संभाल के रखें, हम आपको फंडिंग देते रहेंगे।
हम्म।
तो Pakistan उसमें प्रॉक्सी एक्ट करेगा। तो पर ये सारा जो बहुत लंबी लंबे प्लान Pakistan ने बना रखे हैं, अभी आप दो तीन महीने में देखो, रिजल्ट्स आपके आगे आएँगे। तो
तो कुछ जैसे आपने कहा कि ये दुनिया को दिखाना चाह रहे कि हम मैनेज कर रहे हैं तो वो एक तरीके से उनके लिए भी दिक्कत की बात है ना Taliban के कि तुम क्यों ठेकेदार बने हो भाई, हम अपने डील करेंगे।
अब बिल्कुल
अगर वो कोशिश करेंगे तो फिर अगर इंडिपेंडेंट जाने की कोशिश करेंगे Taliban वाले तो Pakistan वाले कुछ ना कुछ गड़बड़ करेंगे।
यार एक एक फैक्ट बात है, पाकिस्तानियों को पसंद कोई नहीं करता।
हाँ।
It is a marriage of convenience की ज़रूरत थी और हमें था, लेकिन आप हम पे कंट्रोल नहीं कर रहे।
हम्म।
हम आपकी बात सुन लेंगे कि हाँ भैया ये खाओ वो ना खाओ, पर इन द एंड जो हमारा दिल करेगा वही करेंगे। और वहाँ पे Pakistan को समझ आ जाएगा कि अभी क्या हो गया।
हम्म।
तो आप Taliban वो एक दूसरे की नहीं सुनते, आपको लगता है Pakistan की सुनेंगे, ठीक है, तो ऐसा नहीं होने वाला।
तो क्या भारत का क्या रोल है इसमें, मतलब उनको क्या करना चाहिए? क्योंकि अगर जिस तरीके से बातें होती हैं कि टीटीपी को इनडायरेक्टली कुछ ना कुछ पैसा पहुंच रहा है जिसकी वजह से वो अटैक कर रहे हैं, अब वो भारत पहुंचा रहा है या कहीं और से पहुंच रहा है, what ever it is, क्या भारत को इनडायरेक्टली ऐसे ही कुछ फैक्शंस जो Pakistan को पसंद नहीं करते उनको चैनलाइज करना चाहिए to do something in Pakistan, to create disturbances, to forge an alliance with TTP, तो वहाँ पे कुछ ट्रबल क्रिएट करें, या शिनजियांग में भी कुछ कर सकते हैं कुछ फैक्शंस को यूज़ करके।
तो ये आइडियोलॉजिकली मतलब India Pakistan में फ़र्क नहीं रह जाएगा अगर हम टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को सपोर्ट करने लग जाएं। लेकिन बलूच को हम, बलूच अपनी फ्रीडम के लिए लड़ रहे हैं, जो Pakistan ने बेइंतहा ह्यूमन राइट्स वायलेशन होती हैं।
हम्म।
मतलब अगर उनके वीडियोस देख लो तो you can not believe कि ये प्रोफेशनल army है, जिस तरह से उनको मारती है, जिस तरह से उनका मर्डर कर देती है, जिस तरह टॉर्चर करती है, वो वो
तो इसको मैं दूसरी तरीके से पूछ लेता हूँ, मतलब बलूचिस्तान के लोगों के ओप्रेश ऑपरेशन जो हो रहा है उनको उनको आज़ाद कराने के लिए, ह्यूमन राइट्स वायलेशन को बचा रोकने के लिए क्या भारत को Pakistan Taliban का कुछ मदद लेना चाहिए Pakistan के खिलाफ?
India India का Taliban अभी, India Taliban अभी थोड़ा वेट एंड वॉच चल रहा है। क्यों?
वो भी देख रहे हैं कि क्या होगा।
हाँ, क्योंकि बात यह है कि इसको आप दो तरह से देख सकते हो। एक आप आइडियोलॉजिकली बैठे रहे, हम इनसे बात नहीं करेंगे और शायद दस साल निकल जाए।
हम्म।
Taliban या तो कोई इलेक्शन हो तो हटे, या इनकी, या फिर से बाहर से कोई
इलेक्शन तो वो मीम चल रहा है ना हंस हंसने वाला। <laughs> कि वो बोल रहे कि कोई वुमेन लीडर भी होगा तो वो सारे हंस रहे हैं
हाँ बिल्कुल, वही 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 हाँ। तो या कोई फिर से कोई अमेरिका नेटो फोर्सेज आए तब इनको हटाएँ, दोनों चीज़ें नहीं होने वाली।
हम्म। हम्म।
तो आइडियोलॉजिकली if you से कि हम इस ऑर्गेनाइजेशन से डील नहीं करेंगे और दस साल आप बैठे रहे तो नहीं होगी बात। लॉस तो हमारा है ना, क्योंकि आपने एक इतना बड़ा नेबरहुड खाली छोड़ sometimes you have to be pragmatic and practical कि this is how आप ये कंट्रोल नहीं कर सकते कि दूसरे देश में किसकी सरकार बनेगी। आपको उनसे डील करना सीखना ही पड़ेगा।
हम्म।
और अगर जितना हम वहाँ पे अपनी प्रेजेंस कम रखेंगे, जितना हम वहाँ पे इंटरेक्शन कम रखेंगे, उतना Pakistan अपनी प्रेजेंस और इंटरेक्शन और कंट्रोल बढ़ाते, बढ़ाने की कोशिश करता रहेगा।
अगर कोई कंपीटिंग पावर है ही नहीं तो उनको तो फायदा होगा ही बिना मेहनत किए।
या या, बिल्कुल।
अगर आप कम मतलब ज़्यादा पैसे डाल रहे हो और उनको वो उतना ही मैच करना भी पड़ रहा है उनके लिए मतलब सिर्फ just to prevent them from doing something तो उनके लिए तो वैसे ही कर्ज में डूबे पड़े हैं वो तो वैसे ही मर जाएँगे।
हाँ भाई, वही मैं कह रहा हूँ, वो सोशल मीडिया पे पाकिस्तानी बड़े खुश हो रहे थे, India के तीन बिलियन डॉलर डूब गए। अरे यार India मतलब we are heading towards you know चार हाँ तीन बिलियन डॉलर के पीछे क्या हमें नींद नहीं आ रही?
three ट्रिलियन इकोनॉमी हाँ। वो उनके लिए तीन डॉलर बहुत
वही मैं कह रहा हूँ, वो ये सोचते हैं, वो देखते हैं कि हमारा प्रधानमंत्री पाँच बिलियन के लिए जगह जगह धक्के खा के कर्ज मांग रहे तो बहुत बड़ा अमाउंट होगा।
हाँ। हाँ।
जबकि when we talk about investment getting lost we talk about diplomatic investment क्योंकि पिछले बीस साल में India ने वहाँ एक रेपुटेशन बनाई थी, जो कि इसीलिए अफगान इंडियंस को पसंद करते हैं, क्योंकि हमारे प्रोजेक्ट थे, चाहे वो हाईवे प्रोजेक्ट था, चाहे वो सलमा डैम था, वह हमारी सेवा जो एनजीओ है, वहाँ पे जाके उन्होंने हज़ारों औरतों को ग्रास रूट लेवल पे कढ़ाई, बुनाई ये सब सिखाया।
हम्म। हम्म।
हमारे हॉस्पिटल हैं वहाँ पे, ऑडिटोरियम है, पार्लियामेंट बिल्डिंग, तो मतलब India has done so much which is visible and everybody, every Afghan, Taliban हो चाहे ना हो, वो देखता है कि ये लोग आए, अच्छा काम करा इन्होंने हमारे देश के लिए।
और ज़्यादा मेडलिंग भी नहीं की।
मैं सबसे बड़ी बात, they did not want to control us, they actually wanted to help us.
hmm. hmm.
तो we have a good reputation और उस डिप्लोमेटिक लॉस को हम बोलते हैं कि वो इन्वेस्टमेंट हमारी खराब गई है जो हमने 20 साल में दोस्ती बिल्ड करी थी, क्योंकि अब हमें फिर से वो शुरू से शुरू करना पड़ेगा।
हम्म।
तो that is that is where the effort lies.
वो तो चलता ही रहता है कोई ना कोई हर कोई सरकार अब यूएस में आ गई तो वहाँ पे भी डील करना ही पड़ रहा है आपको।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ।
तो Pakistan बड़े खुश हो रहे थे जब जो बाइडन जीते थे कि ये कहते हाँ हाँ India की फिर बेइज्जती होगी, ट्रंप नहीं जीता, बट क्योंकि बहुत जो बाइडन बहुत ही Pakistan फेवरिंग लीडर रहे हैं हमेशा, और तो आज सात महीने हो गए अभी तक इमरान खान को फ़ोन भी नहीं आया, ठीक है।
हाँ हाँ। हम्म। वो कह रहे हैं ना ये मेरे का फोन ही नहीं करता जो बाइडन क्या करूँ?
हाँ वही तो मतलब इतना बुरा हाल है इनका, ठीक है।
तो Pakistan का आपका ये मानना है कि भारत से कहीं ज़्यादा उनको चिंतित होने की ज़रूरत है।
बिल्कुल, अभी तो रेफ्यूजीज क्राइ रिफ्यूजी क्राइसिस शुरू होगा, आप देखते हैं।
हम्म।
जो इनके, इन्होंने इनका तकरीबन 2600 किलोमीटर का बॉर्डर है अफ़गानिस्तान, इन्होंने कहने में पूरा फेंस कर दिया, पर वो जब लाखों लोग क्या फेंस से रुका करते हैं, वो इधर इतनी त्रासदी होगी, इधर इतना वायलेंस होगा, इधर इतना वो उस तरह का वो आएँगी। अभी बॉर्डर पर हज़ारों लोग बैठे हैं, स्पिन बोल्डाक बॉर्डर है ये वगैरह, जहाँ मेन एक्सेस इनटू Pakistan है।
तो Taliban से बचने के लिए।
हाँ बिल्कुल, अब तो आएँगे।
तो ये बात तो कह सकते हो कि भाई वो Taliban से ज़्यादा अच्छा Pakistan को मानते हैं।
हाँ
<laughs> ये भी एक अपने आप में अ, हाँ बिल्कुल।
हाँ, उनके लिए अच्छी, Pakistan के लिए अचीवमेंट है, ठीक है।
मतलब
पर ये जब इधर आ जाएँगे तो हज़ारों लाखों की तादाद में आएँगे, Pakistan को कैसे पता लगेगा कौन कौन है?
हम्म हम्म
और ये सारे वो लोग हैं जिनको पता है हम Pakistan जा रहे हैं, लेकिन Pakistan ने हमारे देश का यह हाल करा है।
हम्म।
तो you know
कुछ ना कुछ तो कुछ भी कह लो एक लिंक तो रहता ही है। They won't become just Pakistani.
hundred percent
जो आज भी अफगान रेफ्यूजीज हैं जो उस समय आए थे एटीज़ में उनका कुछ ना कुछ तो सिंपैथी होगा ही।
या नहीं नहीं हंड्रेड आप अपनी मतलब अपनी रूट्स को डिनाई थोड़ी करता है कोई भी, एक कोई भी प्राउड आदमी, वो कहीं <clears throat> एनआरआई बाहर जाके अपने आप को इंडियन बोलना वो अलग बात है, but mostly I seen कि आप बड़ी प्राउडली बोलते हो, yes I am from Indian, वो बोलेंगे मैं आपको दिल्ली में भी अफगान रहते हैं, वो इंडियन सिटीजन हो, आप उनको बोलो दिल से वी आर अफगान, वो अलग बात है, लेकिन आप ऑफिशियली सिटीजन होना अलग बात है।
hmm हम्म।
And Afghan don't forget that, they will not forget that. The amount of anger Afghan media में, अफगान सोशल मीडिया में, अफगान चैनल्स पर for amount of anger and hate for Pakistan is unmatched.
हम्म।
और सबसे बड़ी बात, उनका एक बहुत बड़ा लीडर अभी he is leading the you know resistance अभी भी पंजशीर में,
पंजशीर की हाँ उसमें मैं देख रहा था कि अ, फोटो आया था सोशल मीडिया पे अ, वहाँ पे आईएसआई चीफ गए हुए थे और एक ये भी खबर आई थी कि पंजशीर में लड़ने के लिए अफगानिस्तान की हेल्प Taliban की मदद करने के लिए इन्होंने अपनी स्पेशल फोर्सेस भेजी हैं Pakistan ने।
या, या वो तो प्रूव हो गया था, इन्होंने भेजी अपनी फौजें।
और आईएसआई चीफ को भी वहाँ पे स्पॉट किया गया था फोटो भी आया था उनका।
तो वही अब देखिए इसको ऐसे समझिए, ये जो रेजिस्टेंस अमरुल्ला सलेह और अहमद मसूद ने शुरू करी है, this was not expected.
हम्म।
Pakistan जब Taliban के साथ मिलके, उन्होंने जब Taliban टेक ओवर कर रहे थे, तब भी अपनी फौजें भेज रखी थी।
हम्म।
तो उसका प्लान ये था सारा देश ले लेंगे एंड we will start लेकिन जब तक वो एक झंडा वहाँ लगा हुआ है पंजशीर में इट इज़ नॉट अबाउट वो लोग कितने इट इज़ वो कितने लोगों को मोटिवेट कर सकते It can become a revolution फिर गाँव में अगर दस हज़ार लोग उठ के पचास Taliban पीटते हैं किसी दिन तो it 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 is just matter of movement right तो वो कॉन्फिडेंस तब तक Pakistan को नहीं आएगा जब तक ये पंजशीर क्रश नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
इसी कारण उन्होंने अपनी फौजें भेज रखी हैं कि इसको ख़त्म करो ताकि हम अनडाउटेडली बोल सकें सारा कंट्रोल हमारा है। दूसरी बात, पंजशीर ऐसी जगह पर है जहाँ से चाइना को अगर एक्सेस रूट निकालना है वो उधर से होके जाना पड़ेगा।
हम्म।
तो you know अभी दे दे आर स्टक कि जब तक इनको नहीं सॉर्ट आउट करेंगे तो उन्होंने नेगोशिएशन की भी बहुत बात करी थी, लेकिन
भारत के लिए भी इम्पोर्टेंट है
क्या इट इज़ बिल्कुल बिल्कुल।
पंजशीर।
तो और सबसे बड़ी बात कि जब तक ये रेवोल्यूशन अलाइव है, जब तक ये रेजिस्टेंस अलाइव है neither Taliban specially Pakistan can not से हमारा कंट्रोल है, क्योंकि ये भी एक्टिविटीज़ तो फिर ये जारी रखते ही हैं इधर उधर। तो you know इसके
लेकिन अगर जहाँ पे Pakistan भी सपोर्ट कर रहा है, चाइना भी कर रहा है, उनके भी इंटरेस्ट है कि यहाँ से Taliban का कंट्रोल हो, वो भी चाहेंगे कि ये जो रेजिस्टेंस है ये ख़त्म हो, Pakistan भी चाहेगा, तो कहीं ना कहीं पलड़ा तो उनका ही हावी है।
हिस्टोरिकली इतना ही है अरियन कि लास्ट टाइम जब पंजशीर पे अटैक करा सोवियत यूनियन ने, वो पूरी सोवियत यूनियन की आर्मी ले जो वहाँ डिप्लॉयड थी अफगान फोर्सेज आ गई थी ये, लेकिन they still could not take Panjshir.
अच्छा।
Panjshir कभी नहीं आज तक was did not fall that time also.
हम्म।
तो अभी एक तो पंजशीर काफ़ी डिटर्मिंड है, दिल तो जान से लड़ाई लड़ रहे हैं।
और वो वैली भी हो जाती तो उसका भी फ़ायदा है।
हाँ मतलब geographically it is so difficult to manoeuvre तो बाहर जो वहाँ रहते हैं उनको दे हैव दैट एडवांटेज जो वहाँ पे गढ़ बना के बैठे हैं।
हम्म।
Pakistan ने थोड़े दिन पहले एक वो प्रोपेगेंडा चला दिया था, सॉरी पंजशीर हैज फॉलन, क्योंकि उन्होंने एक ऑफिस पे झंडा लगा दिया, तो वो
हम्म। उसकी जो आ, क्या नाम था, अहमद मसूद, आ, उनकी जो ग्रेव थी उसको भी ऑक्यूपाई कर लिया था, तोड़ फोड़ दी।
वो सारी तोड़ दी या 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 बट इसमें ये ऑफिस जैसे वैली शुरू होती है, बिल्कुल वैली के बाहर वाले एज पे वो ऑफिस था, फिर फटाफट जाके वहाँ हाँ झंडा लगा दिया, हम आ गए।
<laughs> अच्छा, एंट्री पे। हम्म।
तो एक बार तो सबने कहा भाई आगे तो जाओ, वैली तो आगे है।
हम्म। हम्म।
और जब आप किसी वैली टाइप फीचर को कैप्चर करते हो तो आप हाइट्स को कैप्चर करते हो, आप नाले में थोड़ी बैठ जाओगे कि दुश्मन ऊपर आ जाए, आप खुद ऊपर बैठे हो।
हाँ बिल्कुल।
That is why that area is under your control. तो वो अभी तक तो नहीं इवैक्यूएट करा पाई।
हम्म।
तो रिपोर्ट्स तो यही आती हैं कि उसमें Pakistan आर्मी की काफ़ी कैजुअलिटीज हो रही हैं। तो
अच्छा, आपने ये कहा था कि जैसे ये इनकी डील हुई थी Taliban की और यूएस की कि हम हमला नहीं करेंगे जब आप जाएँगे तो, लेकिन हमने देखा कि लास्ट कुछ दिन में, लास्ट हफ्ते में जब ये जा रहे थे तब एक बहुत बड़ा टेररिस्ट अटैक हुआ जिसमें तेर, तेरह यूएस के जो सोल्जर्स थे वो मारे गए। तो ये एक तरीके से देखने पे लगता है कि कहीं ना कहीं उन्होंने डील को ब्रेक किया है। लेकिन दूसरे तरीके से देखा जाए तो उनको कोई फ़ायदा नहीं है Taliban को कोई फ़ायदा नहीं है वहाँ पे यूएस को ये सब करने का।
हाँ तो ये Taliban का अटैक हाँ ये एक और ऑर्गेनाइजेशन है I S K P जो आईसिस हम जानते हैं ना तो तो आईसिस का जो खुरासान प्रोविंस का फैक्शन है they call it Islamic State Khorasan province.
तो ये किसने किया था? हम्म। आईसिस। हम्म।
तो जहाँ ही अफ़गानिस्तान एक्टिव है, ये खुरासान का मतलब है जैसे रफली लैंड ऑफ़ सन या सन ब्लेस्ड या लैंड ऑफ़ सन इस तरह से।
हम्म। हम्म।
तो इनका ये एम है कि हम यहाँ पे एक अपना वो, क्योंकि ISIS is let's say world's first terrorist organisation जो ज़मीन कैप्चर करने में विश्वास रखती है और होल्ड भी करती है और you know फिर अपना शहर शूर इस्टेब्लिश करती है।
हम्म।
तो I S K P Islamic State of Khorasan province I S K जैसे बोलते हैं, ये Taliban के हमेशा काफ़ी अगेंस्ट रहे हैं।
अच्छा।
ये एक और फैक्शन है जो टीटीपी के कुछ टूटे हुए लोगों ने मिलके अलग बनाया था because of ideological differences. TTP was hard core anti Pakistan army, पर उसमें कुछ लोग थे जो कहते थे नहीं नहीं इनसे क्या लड़ना है तो दोस्त, तो फिर उन्होंने अलग अलग अपना बना लिया था एंड they follow सलाफिज्म और ये देवबंदी फॉलो करते हैं, तो आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस भी थे।
हम्म। अच्छा।
तो I S K P भी शुरू हुई लड़ाई झगड़े के बाद, इसको I S I का सपोर्ट रहा है।
तो ये पाकिस्तानी सब सिंपैथाइजर हैं।
हाँ, तो इनके लास्ट छः सात में से तकरीबन पाँच छः लीडर्स तो पाकिस्तानी रहे हैं और इनकी एक टाइम पे पाँच सात हज़ार इतने वॉरियर्स थे इनके पास और फाइटर्स थे।
अच्छा।
और ये सारे ये अर्बन अटैक्स में विश्वास रखते हैं, अर्बन एरियाज में। जलालाबाद में जेल में अटैक करा, इस साल एक गुरुद्वारा अटैक हुआ था काबुल में, फिर एक स्कूल में अटैक हुआ था, सौ सवा सौ बच्चे मर गए थे।
हम्म।
तो ये भी एंटी शिया हैं, एंटी हज़ारा हैं और एंटी Taliban भी है। तो इनकी क्लासेस होती रहती हैं और उन्होंने करा था ये।
तो उन्होंने कुछ हम्म।
और लेकिन इससे अब सोच, बहुत लोग ये मानते हैं कि ये आईएसआई का फिर से काम ये था, ये करवाने का, कि एकदम नैरेटिव चेंज हो गया Pakistan का, Taliban का, अमेरिका का, कि अरे Taliban तो अच्छे लोग हैं, सरकार बना रहे हैं, देखो इन पर कोई टेररिस्ट अटैक कर रहा है। इट्स वेरी आयरॉनिकल <laughs> ये बट एकदम they want to legitimise Taliban government as soon as possible. तो दो चार बॉम्ब ब्लास्ट करवाना तो Pakistan के लिए बाएं हाथ का खेल है और इट्स नॉट कि उनकी उनको रात को नींद नहीं आएगी।
हम्म।
तो उन्होंने कहा ठीक है सौ दो सौ लोग मर जाएंगे पर पॉइंट हम दे देंगे, देखो ये तो अच्छे लोग हैं, लेकिन ये I S K P वाले बुरे लोग हैं, ये इन पे अटैक कर रहे हैं।
लेकिन क्या फ्यूचर में Taliban और आईएसकेपी का भी कुछ ना कुछ तो होना ही है लड़ाई तो होगी कम से कम इस तरीके की लड़ाइयाँ।
या ये तो तो इसमें तो पिछले चालीस तीस चालीस साल से यही चल रहा है। ये फैक्शन आपस में लड़ते रहते हैं, कोई उसके गाँव में अटैक कर देता है, कोई यहाँ पे you know गाड़ी उड़ा देता है, कोई वहाँ सुसाइड बम कर देता है।
हम्म।
तो ये सब this will continue like this unless ISKP is totally crushed जो कि टोटली क्रस्ट तो आज तक कोई ऑर्गेनाइजेशन ऑलमोस्ट कर ही नहीं पाया कोई भी।
हम्म।
तो ये तो चलता रहेगा। This is a terror threat they will have to deal with
last question क्योंकि आपको जाना भी है वापस आ, तो एक जो बात बोलते हैं अफ़गानिस्तान के बारे में कि ये यहाँ पे कोई भी जीत नहीं पाता है। It's a graveyard of empires जहाँ पे आपका अमेरिका आया वो भी चला गया इतने पैसे खर्च करके। आपका सबसे बड़ी पावर उस टाइम पे यूएसएसआर था सोवियत रशिया उनका भी कुछ नहीं हुआ वो भी हार के दुम दबा के भाग गए। तो ये जो असेसमेंट है अफ़गानिस्तान के बारे में ये कितना सही है? Is it really a graveyard of empires
you can say so क्योंकि uh, सबसे जब ब्रिटिश India होता था तो उस टाइम ब्रिटेन दुनिया की सबसे बड़ी पावर थी कहते हैं ना sun never sets in British Empire उस टाइम रशिया भी बहुत बड़ी एम्पायर होती थी। I am talking of 1820 1830 उस टाइम अफ़गानिस्तान फिर बीच में strategically centrally Asian located country है तो ब्रिटिश India को लगता था कि हमारा जो क्राउन ज्वेल है कि India अगर रशियन नीचे आ गया अफ़गानिस्तान के थ्रू तो ये India पे अटैक कर सकते हैं और we might lose it अगर ये जीत गए।
hmm हम्म
और रशियंस को ये लगता था कि अगर ब्रिटिश ऊपर आ गए तो ये हमारे यहाँ घुस सकते so that time this became this तो ग्रेट गेम बोलते हैं, उस ये टर्म भी उस टाइम की है।
हम्म
तो एटीन थर्टीज़ में ब्रिटिश फटाफट भाग के पहले अंदर चले गए थे कि हम चले जाते हैं और वहाँ पे उन्होंने अपना गैरिसन बनाया काबुल में। वो गैरिसन पे थोड़ी लड़ाई वड़ाई हुई and the first time world recognised Afghanistan as a power was that time उस गैरिसन से तकरीबन सत्रह हज़ार छः सौ या सत्रह हज़ार आठ सौ लोग चले थे जलालाबाद आने के लिए।
हम्म
एक आदमी वापस पहुँचा था, सिर्फ़ एक, वो भी उनका डॉक्टर था आर्मी का। उन्होंने सोल्जर्स, औरतें, बच्चे सब मार दिए रास्ते में। फिर सेकंड अफगान वॉर हुआ एटीन सेवेंटीज़ में, सिक्सटीज़ में, सेवेंटीज़ में या eighty, I am forgetting the year. But that पहला वॉर एक बड़ा फ़ेमस बैटल था माईवांड का, वो जीते थे, लेकिन that mostly British von. फिर third Afghan war was also fought, जिसके कारण 1893 में ड्यूरेंड लाइन बनी थी, जब इन्होंने कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया।
हम्म
और फिर 1819 में, 1919 में अफगानियों को लगा कब तो ब्रिटिश अभी अभी वर्ल्ड वॉर वन से हटे, अब इन पे अटैक कर देते हैं। पर फिर वो लड़ाई इसी खैबर एरिया में लड़ा गया था।
हम्म
ब्रिटिश हारे, कुछ ये हारे, कॉम्प्रोमाइज़ हुआ। एंड उस टाइम ब्रिटिश ने बोला था यू आर फ्री, तब तक वो कंट्रोल था उनका कुछ, उनकी फॉरेन पॉलिसी वगैरह।
अब तीन वॉर में ना तो ब्रिटिश एंटर कर पाया, ना कंट्रोल कर पाया और अपने बंदे बहुत मरवा दिए। फिर यूएसएस आया रहा है again they could not control being such a big power फिर अमेरिका आया। So in a way it is very right it is graveyard of empires क्योंकि वहाँ पे जो भी आया है, उस हारा ही है। But again you can say the same thing about Vietnam also you know मतलब you know French उसके बाद अमेरिकन उसके बाद चाइनीज़ गिवन आप कौन सा एरिया मान रहे हैं।
लेकिन आ, हाँ। वियतनाम का हम्म। लेकिन पता नहीं मैं इसको कम से कम मैं तो नहीं मानता कि जो अमेरिका है वो हारा है यहाँ पे। क्योंकि उनको हारने के लिए अगर आप मतलब उस तरीके की हार नहीं है अगर वो चाहते बीस साल और रह सकते थे। उनको चैलेंज करने वाला कोई था नहीं।
यस बट आप आप हार या जीत कैसे डिफाइन करते हो? आप क्या करने निकले हो?
हम्म।
उनका टारगेट था उसामा बिन लादेन मारना अलकायदा ख़त्म करना। उन्होंने दस एक साल में उसामा बिन लादेन तो मार दिया, वो भी Pakistan में। तो अफ़गानिस्तान में वहाँ भी नहीं मिला उनको।
हम्म।
और सेकंड अलकायदा आज भी मतलब इट इज़ स्टिल थ्राइविंग और it will thrive more now तो इन पैरामीटर्स पे they lost they suffered so many casualty चार पाँच हज़ार लोग उनके मर गए, पचास एक हज़ार इंजर्ड हैं।
hmm.
तो उस तरह से जब दो ट्रिलियन डॉलर खर्च हो गया उनका, और जिस सरकार को, जिन हाथों में
मैं नहीं मानता ये खर्च होने वाली बात तो बिल्कुल फिजूल मतलब वो सारा उनकी इकोनॉमी में ही जाता है वो वापस।
नहीं, खर्च ऐसा नहीं हाँ टेक्निकली तो वापस सारा उनके डिफेंस कॉन्ट्रैक्टर के पास ही गया।
सारे उनके डिफेंस उनकी पूरी इकोनॉमी उसी से चलती है।
या या या
मतलब वो थोड़ी सी छोटी छोटी चीज़ें भी वहाँ से लेके आते हैं ऐसा नहीं कि लोकली कुछ खरीदते हैं। तो हाँ तो सारा का सारा पैसा उनकी ही इकोनॉमी में जाता है।
लोकली कुछ है भी नहीं तो exactly it has gone from government treasury to private contractor या कंपनीज़ तो yes you are right on that वो सर्कल वो सर्कल ऐसे घूमा है, लेकिन सरकार तो अपना बिल दिखाएगी ना कि हमने इतना पैसा खर्च दिया।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हाँ। हम्म।
तो उस तरह से इतने के बावजूद अलकायदा उनसे ख़त्म नहीं हुआ Taliban ख़त्म नहीं हुआ और इन द एंड जो कह रहे थे कि हम इस देश को पीसफुल डेमोक्रेसी करके जाएँगे, आपके निकलने के हफ़्ते बाद उन्होंने देश ले लिया Taliban ने।
हम्म।
मतलब बीस साल पहले उनकी सरकार थी या हाँ या तो हाँ हाँ
वो तो डील आज जैसे आपने कहा वो तो सब मिले हुए हैं जी तो <laughs> वो तो एक तरीके से देखा जाए तो अगर ये ट्रांजिशन थोड़ा स्मूथ हो जाता थोड़ा मोर ड्रामेटिक ना होता तो पीआर थोड़ा मतलब कोशिश तो की अभी आप देखो सीएनएन और इन सब में बहुत अच्छा पीआर चल रहा है Taliban का।
या अगर पी पी आर ठीक मैनेज कर लेते या
अरे देखो ये वुमेन को प्रोटेस्ट भी करने दे रहे हैं कितने इनकी प्रोटेक्शन कर रहे हैं जो हाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है तो मतलब पीआर करने की कोशिश तो है तो इससे लगता है कि मतलब कभी भी आप देखोगे ना यूएस मीडिया एस्टेब्लिशमेंट मीडिया कभी भी उनकी फॉरेन ऑफ़िस से बाहर प्रोपेगेंडा नहीं करता है।
हाँ। इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करी है। हाँ I agree
They only peddle whatever they are fed by secretary of state तो स्टेट डिपार्टमेंट जो बोलता है उनका वही प्रोपेगेंडा रहता है आप वो कहीं से उठा लो।
या एंड एंड
मतलब इराक वॉर ले लो उससे पहले का आप ले लो अफ़गानिस्तान का।
एंड इसका सबसे बड़ा प्रूफ ये है कि जिन दिनों ये खबरें शुरू होती है ना स्पेशली यूएस मीडिया से you will find the theme more or less same with everyone.
हम्म। बिल्कुल।
तो सारे दुनिया हाँ या it's such a well coordinated effort.
वेल कोऑर्डिनेटेड
तो now they are trying to legitimize this government, उनको रिकॉग्निशन देना चाह रहे हैं, तो एकदम उनकी अच्छी है, देखो जी ये भी कर रहे हैं वो भी कर रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म, हाँ।
जब इनको उनकी बुरा हाल करना था तब भी, तब they were had a different tune to sing.
तो अभी वो ब- बात करेंगे ही नहीं कि ये औरतों को नहीं पढ़ने दे रहे हैं या उनके अलग अलग कर रहे हैं या मार रहे हैं किसी को। कोई इतना ह्यूमन राइट्स वायलेशन हुआ होगा अभी पिछले दो तीन महीने में।
या
एक भी केस उन्होंने उठा के कोई किसी ने ये नहीं कहा है कि हाँ ये ऐसा कर रहे हैं। नहीं।
और, और वो सिर्फ अपने काबुल में चार कैमरे और दो स्पोक्स पर्सन रख के बैठे हुए हैं। तो रूरल हाँ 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 या सीना या और, और बाहर रूरल एरियाज में जो अट्रॉसिटीज हैं उसके videos, photographs, so many things या
उन्होंने एक ने तो बुर्का पहन लिया था वो सीएनएन वाले ने तो तो उनको मतलब ही नहीं है। They are very good at hiding all this what is not convenient to their narrative.
या या
चलिए सर बहुत बहुत धन्यवाद आपका। uh, मुझे बहुत अच्छा लगा बात करके बहुत मज़ा आया।
जी धन्यवाद आप
uh, क्योंकि अभी जाना है लेकिन अभी मन तो कर रहा था कि थोड़ा और बात करें क्योंकि आप इतने सारे काम करते रहते हैं और आपका जो स्टार्टअप भी है वहाँ पे राजस्थान में स्मार्ट ग्रिड जो वाटर पे आप काम कर रहे हो सोलर पे काम कर रहे हो तो उस पर भी कभी फिर बात करेंगे।
पक्का
शीघ्र मिलते हैं। धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद sir.
धन्यवाद जी, thank you so much.
Thank you so much.
जय हिंद।
जय हिंद।